शुषातियों स्वागत है आपका Self Study Classes विश्णवेजेन यूटूब चैनल में सुषातियों स्टार्ड हो चुका है आज का एस सेशन और एस सेशन बहुत ही बंपर प्लस एक हजार प्लस प्लस प्लसनों पर चर्चा करेंगे दोस्तों हम जुनियर सुपर टेट हिंदी साहित क का एप डाउनलोड नहीं किया और Self Study Classes का एप डाउनलोड नहीं किया तो दोस्तों एप को जरूद डाउनलोड कर लें किक है साथ ही दोस्तों Self Study Classes एप पर आपके लिए हिंदी साहित का एड़ेट जूनियर सुपर टेट का 20 मॉडल पेपर लांच किये गए औरे 20 मॉडल प पचास में आप इस मॉडल पेपर की प्रेक्टिस कर सकते हैं जिन भी सात्यों को दोस्तों जूनियर सुपर टेट की प्रेक्टिस करना है मॉडल पेपर की वो आज ही Self Study Classes में जाकर इस कोर्स में एड़ बीसर ले सकते हैं ठीक है साथ ही दोस्तों हिंदी साहित की डेली टेस डेली मिलेगा 365 दिन के लिए इसमें आप सब्सक्रिप्शन चाहते हैं तो आप दोस्तों ले सकते हैं एड़ बीसर और अपना ध्यन बहुत अच्छा और मजबूत बना सकते हैं आज से दोस्तों अपना दीकाल से टॉपिक बाइच कुछ प्रशनों पर चर्चा करेंगे हिंदी साहत की दीरकालीन गाता को सूत्रबद रूफ से इसपष्ट करने का सरपिर्तम प्रयास किसने किया ये आपका क्कुछन है टेली ग्राम गुरूप का नाम है IAS Study Trick ठीक है अब यहाँ पर आपको बताना है हिंदी साहित की दीर कालीन गाता को प्रश्न किरमांग का आपका एक है और इस इन किलासों को आपको मिस नहीं करना दोस्तो एक में आपका राइट आंसर है कि सरसर प्रितम प्रयास किया था गार को सही हो जाएगा बैरी गोडान सर गारसादा तासी के गरंत का नाम क्या है दूसरा क्वेश्चन ततकाल आपसे पूछा जाता है कि गारसादा तासी के गरंत का नाम क्या है बताए जल्दी से फटा पट से आपको क्वेश्चन बताना है लाइक करते जाना है और दोस्तों बढ़ते जाना है बताएं गारसदातासी के गरंत का नाम क्या है ए प्रशन किरमांग का आपका दो है और दो में आपने बताया है कि सर इनके गरंत का नाम है इस्तवारदा लेतितुरे अंदोई इंदोग्नमॉष्टानी यानि बी नंबर अब आपको बताना किये दोस्तो कितने भागों में प्रकासित हुआ और कब कब हुआ रामकुमार बर्मान इनका दूसरा भाग जो है एक कब प्रकासित माना है इसका आंसर भी आपको बताना है एक और कॉस्चन है इस्तवार दाला लेतुत रेंदु इंदोस्तानी गरंत किस भासा में लिखा गया प्रशने करमांक तीन का आंसर बताना है आपको हिंदी फ्रेंच अंग्रेजी या फिर उर्दू यानि कि तीन नंबर का शबी लोग बताएंगे प्रशने करमांक तीन में आपको चैन करना है और तीन का आपने बताया कि सरे जो गरंत है यह गरंत पेरेस से प्रकासित हुआ था औरे फ्रेंच भासा में लेखा गया बिल्कुल सही आंसर है वेरी गोड है ना तब का तु सुईरा के लेखा कौन है प्रश्ने किरमांग चार में बताएं जल्दी से और जिन भी सातियों को जूनियर सुपर्टेट का मौडल पेपर लेना है स्वानमबर हिंदी के लिए वो मौडल पेपर 20 मौडल पेपर ले सकते हैं मात्र 350 में दोस्तों 350 में सेल्प स्टडी के लासे सेप में इन मौडल पेपर का प्रेक्टिस लगा सकते हैं संबावित प्रशने किरमांग चार का अंसर आपने बताया है कि सर इसका उत्तर है मौलबी करीम उद्दीन यानि कि आपका डी नमबर जो है कि डी नमबर बिलकुर सही है बहुत बड़ी आंसर निम्न मैसे किस गरंत को अंग्रेजी में उर्दू कभियों का इतिहास और उर्दू में हि हिंदी सायरी का तजकिरा कहा जाता है प्रशने किरमांग पांच बताइए किस गरंत को अंग्रेजी में उर्दू कभियों का इतिहास और उर्दू में हिंदी सायरी का तजकिरा कहा जाता है एक क्वेस्चन आपसे पूछा गया है तब आपका राइट आंसर क्या हो जाएग पताईए प्रश्ण के रमांग 5 में और 5 में आपने बिलकुँ सही आंसर लगाया है शी नंबर यानि की तजकिरा की सुईरा की हिंदी यानि की शी आपका बिलकुँ सही है Very good answer बहुत बढ़िया अंगले question की और जाते हैं हिंदी साहित इतियास की निव का पत्थर किसे माना गया जल्दी से बताना है उत्तर क्या हो जाएगा प्रश्ण किरमांग को 6 में च्छे का अंसर है बहुती बढ़िया अंसर है और च्छे में हिंदी साहित की इतियास की निव का पत्थर पूछा गया आपसे तो निव का पत्थर किसे माना जाता है दोस्तों आपने हिंदी साहित का इतियास पड़ा है और इतियास की एक सर्थ होती है कि उसमें काल विभाज जरूरी होता है जरूरी होता है तो कौल विभाजन की अधार पर जो प्रमोख गरंथ या प्रिथम गरंथ माना जाता है जिससे नूका पत्तर कहें तो वो हो जाएगा कौने सा लिट्रेचर आप हिंदोस्तान यानि कि आपका एक नंबर बिलकोल शाही है ठीक है बेरीगोड अंदर हिंदी आःत का प्रतम इतिहास गरंथ किसे माना गया प्रशन क्रमांग के साथ में इन कोईश्टनों को आपको फटा पट से हल करते जाना है हिंदी साहित का प्रतम इतिहास गरंथ किसे माना गया प्रश्ण किरमांग साथ है अच्छा क्वेश्चन है और साथ में आपका सीधा आंसर जा रहा है हिंदी साहित का प्रतम इतिहास गरंथ किसे माना जाता है तो हिंदी साहित का जो प्रतम इतिहास गरंथ माना जाता है वो यहां पर आपका उत्तर हो जाएगा एक नंबर ठीक है एक नंबर आपका बिलकुँ सही है बेरिगोड हिंदी कभियों का प्रतम ब्रत्य संग्रहकार कौन है प्रशने किरमांक आठ का आंसर आपको चैन करना है आठ में आपका राइट आंसर क्या होता है एक बार वीडियो को लाइक करके अपने मित्रों तक सेयर जरू कर दो और सेल्प स्टेडी के लासे से आपको डाउनलोड जरू कर लो साथियो जल्दी से बताए प्रशने किरमांक आठ में आपका राइट आंसर क्या है और प्रशने किरमांक आठ का आंसर हिंदी कभियों का प्रतम ब्रत्य संग क्रहकार किसे माना जाता है ये आपका क्वेस्चन है और सीधा अंसर आपका आठ में जा रहा है कि सर वो माना जाता है किसको सेवसें सेंगर को यानि कि आपका जो सी नंबर है ये बिलकुर सही है इनके गरंथ का नाम आपको बताना है सेवसें सेंगर का गरंथ कौन सा है इसने किया बहुत अच्छे प्रस्टन हैं आपसे बनेंगे और आपसे बनने भी चाहिए एक क्वेस्ट्न हमेशा पूछे जाते हैं दोस्तों तो बताएं फटाक से चैन करें हिंदी साहज तितियास लेकर मैं सबसे पहले काल विभाजन किसने किया बताएं और आपका सीधा आंसर यहाँ पर जा रहा है क्या जा रहा है आंसर आपका जा रहा है प्रस्षन किरमान के नौ में डॉक्टर ग्रियरसन याणि कि आपका जो डी नमबर है डी नमबर यह बिलकुल सही हो जाएगा ठीक है यह आपका डी नमबर बिल्कु सही है बहुत बड़ी आंसर ग्रियर्सन आपका राइट आंसर है अंगले कोस्चन क्यों राते हैं आपको बताना यहाँ पर एसियाटिक सोशाइटी आप वंगाल की पत्रीका के बिसे सांग शन 1888 CCB में किस गरंत का प्रिकाशन हुआ किस गरंत का प्रिकाशन हुआ बताए डाक्टर ग्रियर्सन करत मॉडन बनना कुलर का या चार सुकल करत हिंदी साहित के इतिहास का या पर डाक्टर ग्रपती चंद्रे गुप तिकरत हिंदी साहित का बेज्जाने कितिहास या फिर हिंदी साहित का आलों चनातमा कितिहास बता сразу 1888 CCB में किस गरंत का प्रिकाशन हुआ है कौन कौन सही आंसर बता रहा है ये तो सभी को पता है कि से डाक्टर गिरियर्शन के जो माडर बनाकूल लिट्रिचर आप हिंदोस्तान है ये गिरियर्शन का गरंथ है यानि कि आपका उत्तर एक नमबर जो है ये बिलकूर सही हो जाएगा ठीक है हिंदी साहित का इतियास एगडपती चंद्रगुप्त ने और हिंदी साहित का आलोचनात्मा की इतियास लेखा था 1938 में राम कुमार बर्माने ठीक है अंगला question प्रश्ण किरमांक 11 में The modern बन्ना कुलर लिट्रेचर आप हिंदोस्तान को हिंदी का प्रथम साहित इतिहास गरंत किसने माना किसने माना प्रश्ण किरमांक 11 में आपको चैन करना है किसने माना बताइए 11 का right answer लाइक करते रहें और share जरूर करते रहें दोस्तो किसने माना है modern बन्ना कुलर जो कि दोस्तो 1818 में यह प्रकासित हुआता है आप बंगाल की दोस्तों बिसे सांक में और यहां पर बिलको सही आंसर लगा है डाक्टर किशोर इलाल गुप्त यानि बी नंबर very good बिलको सही आंसर है बी नंबर आपका right answer है और उन्होंने प्रतम साहित इतिहास गरंत किसने माना है तो किसोर इलाल गुप्त ने हिंदी साहित के इतिहास का प्रस्थान बिंदू किसे कहा जाता है प्रशन किरमांक 12 में आपको चैन करना है हिंदी साहित के इतिहास का यह question आता है दोस्तों बहुत ही important question है प्रस्थन किरमांक 12 में और 12 का आपका right answer क्या हो जाएगा 12 का chain करना है करिये chain 12 में नीचे link दिये हिंदी साहित के app की तो हिंदी साहित का app आप लोग download कर सकते हैं दोस्तों है ना special हिंदी साहित बिसाई के लिए app बनवाया गया और यहाँ पर प्रस्थान बिंदू किसे कहा जाता है तो वो कहा जाता है से उसे हैं सरोज को जो कि से उसे हैं सेंगर की रचना है यानि कि आपका जोस्तों सी नंबर बिलको सही बेरिगोड डाक्टर ग्रियरसन ने अपने साहित इतियास ग्रंथ लेकरन में सरबाद एक सहायता किस से ली किस से ली सरबाद एक सहायता डाक्टर ग्रियरसन ने प्रशन किरमांक 13 का आंसर बताए ग्रियरसन ने सबसे ज़्यादा सहायता किस से ग्रंथ से ली है यह आपका question है फटापट से आपको बताना है लाइक करना है अपने मित्रों तक और share कर देना है दोस्तों बताएं प्रश्न किरमांग 13 और उत्तर जा रहा है आपका क्या जा रहा है किसे लिए बोली है से उसे हैं सरोज से यानि इसी नमर आपका फिर सही आंसर हो जाएगा बेरीगोर्ड मोडन पन्नकुलर लिट्रेचर आप बहुत अच्या क्वेश्टन है प्रश्न किरमांग 14 में कितनी हैं संक्या पटापट से बताते जाएं बहुत सारे प्रश्णों को अपन को चैन करना है प्रश्ण किरमांग चौदा का अंसर और चौदा में आपका अंसर जा रहा कि सर इसका अंसर 952 हो जाएगा प्रश्ण किरमांग पंद्रा में गार्साद अतासी का प्रफेसर नलिल बिलोचन सरमा का पंडे थजारी प्रशाद दुवेदी का या फे डाक्टर नाम वर सेंका ये आपको चैन करना प्रश्ण किरमांग पंद्रा में भाईया आई एस स्टडी ट्रिक सर्च कर लो टेली गिराम में कौपी पेस्ट नहीं करो ये आपका कतन है प्रश्ण किरमांग पंद्रा में और पंद्रा का ये कतन जो कहा है वो कहा है किसने प्रोफेसर नलिन विलोचन सरमा का है ये कतन बी नमबर आपका बिलकु सही है बी नमबर बैरी गोड दी मॉडन वरनाकुले लिट्रेचर आप हिंदोस्तान हिंदी के अध्यताओं की दरश्टी का केंद्र मिंदू नहीं बन सका क्यों की क्यों नहीं बन सका बताइए वैसे उसे उसे सरूच की आधार पर लिखा गया है या फिर दोस्तो उसमें साहित के विकास क्रम का सही निर्धारन नहीं है उसमें ब्याकर संबन्दी असुद्धियां है या पर वह अंग्रेजी भासा में लिखा गया है प्रश्ने किरमांक शोला क्या कारण है शोला का अंसर बताना है अनुराग यादाओ जी वैरी गोड अंसर वह अंग्रेजी भासा में लिखा गया है यानि की डी आपका बिलकुल शही वैरी गोड मिस्र बंदूओं में कौन सा नाम संबलित नहीं है प्रश्ने किरमांक सत्रा ये मिस्र बंदू दोस् कार दिये हैं कौन सा संबलित नहीं है वो आपको बताना है इन्होंने एक ग्रंत लिखाता दोस्तों कौन सा लिखाता मिस्र बंदू बिनोद जो की चार भागों में प्रकासित था 1913 में इसके तीन भाग प्रकासित हुए थे फिर चौता भाग 1934 में प्रकासित हुआ था है है और सीधा आंसर आपका जारा कि सर क्रशन विहारी ये मिसर बंदू में सामिल नहीं थे कियानी दी आपका राइट आंसर है बेरी गुड आंसर सिर्फ आपको उत्तर बताना है फठापड से ठीक है इसरी आपन पढ़ रहे हैं मिसर बंदू बिनोध में हिंदी साहित के इतिहास को कितने भागों में कितने भागों में दोस्तों विभाजित किया गया यह जल्दी से बताईए राइट अंसर क्या है पटाक से बताएं प्रशन करमां का आपका अठारा है अठारा का आंसर बताना है और सीधा आंसर जा रहा है कि सर अगर आप कहोगे अठारा में मिस्र बंदू बिनोद में हिंदी साहित के तियास को कितने कालों में बिभाजित किया गया अब देखो यहाँ पर बहुत सारे लोग कन्फ्यूज होंगे एही तो कॉस्चन है दोस्तो अठारा का अंसर अठारा में बहुत सारे लोग ने बी लगा दिया चार भागों में लगा है आपको मैं बता दूँ कि ये जो मिस्र बंदू बिनोद है ये चार पुस्तकों में बटा मतलब चार पुस्तक एक पुस्तक दो पुस्तक तीन पुस्तक चार पुस्तक ठीक है ये चार पुस्तक इसकी प्रकासित हुई ये तीन पुस्तके मान के चलो सरल भासा में पहली वाल के चलो इस गरंथ में हिंदी साहित के इतिहास को पाँच कालों में कितने कालों में पाँच कालों में विभाजित किया गया यहां पर आपका उत्तर एक नम्मर सही है कालों में पूचा गया था भागों में नहीं पूचा भाग चार और काल पाँच ठीक है हिंदी नौरतन के लेखक कौन हैं सेोसें सेंगर मिस्रबंदू ब्योगी हरी या फिर स्याम शुंदर दास बहुत अच्छा क्वेस्चन है जल्दी वताएं हिंदी नौरतन ये पूछा गया है दोस्तो इसका आपको पता है कि इसका रचनाकाल है 1910 1910 रचनाकाल भी पूछा जाता कभी-कभी और हिंदी नौरतन के लेखक कौन है ये प्रस्चन किरमां कुनीस में आपसे पूछा गया तो सीधा आंसर की सर मिस्रबंदू है बैरी गोड़ बी नमबर आपका बिलकु सही आंसर है अंगले क्वेस्चन की और हम बढ़ेंगे पादरी एफ एकेई द्वारा लिखा गया हिंद तो यहाँ पर पादरी एफ एकेई द्वारा बताना है प्रस्चन किरमांक 20 का आंसर सभी से बनेगा दोस्तों आंसर क्या हो जाएगा बिकल्प नमबर शी आ हिस्ट्री आफ हिंदी लिटरेचर क्यानि कि आपका सी नमबर बिलकु सही है ब्योगी हरी को ब्रज मादुरी सार के संपादन की प्रेणा किस से मिली ब्योगी हरी को ब्रज मादुरी सार के संपादन की प्रेणा कहां से मिली 21 का अंसर आपको चैन करना है लाइक कर दो एक बार सभी साती अपने मित्रों तक शेयर भी कर दो और दोस्तो जिनको भी जूनियर सुपर्टेट का हिंदी का मॉडल पेपर लगाना है वो सभी साती मॉडल पेपर से जुड़ जाएं दोस्तो सेल्फ स्टड़ी के लासे से जुड़ जाएं और मॉडल पेपर मात्र 350 में लेकर कि अपनी प्रैक्टेस को बहुत अच्छा बना सकते हैं यहाँ पर 20 बन का कॉश्चन पूछा गया उत्तर है पंडित रादा क्रश्न गोश्वामी से अंगला कॉश्चन 22 आचार सुकल का साहित इतियास गरंत हिंदी सब्द सागर की भूमिका के रूप में किस नाम से प्रिकासित हुआ था यह कॉश्चन अभी साहित GIC में पूछा गया था दोस्तों या PGT में यह कॉश्चन आता ही है प्रश्न किरमांक 22 का आंसर आपको चैन करना है तो बताइए प्रश्न किरमांक 22 का आंसर 22 का राइट आंसर क्या हो जाएगा बताएं 22 जो भी हमारे मास्टर के अडरबाले साती हैं वो भी कोर्स में एडवी से ले सकते हिंदी साहित के सम्पूर कोर्स में है ना उनके लिए model paper भी lunch किया गया है 22 का answer आपको chain करना है और सीधा answer आपका जा रहा हिंदी साहित का बिकास नाम से प्रिकासित हुआ था very god आचार रामचन सुकल किरत हिंदी साहित का इतियास का प्रिकास न वर्स तो क्या है हिंदी साहित का इतियास का तो प्रश्न किरमांग 23 में आपका राइट आंसर चला जाएगा कि सर ए प्रकासित हुआ था 1929 में ठीक है दी नम्मर आपका राइट आंसर हिंदी साहित का सरवाद एक विवस्ते तो लोगपरी इतियास गरंत कौन सा है 24 का आंसर चैन करना है वीडियो को लाइक और एक बार सेयर कर दें सभी साती अपने मित्रों तक और जूनियर सुपर्टेट के दोस्तो हिंदी मौडल पेपर में एड़ीसर ले सकते हैं जूनियर सुपर्टेट का क्रेस कोर्स भी लांच किया गया है जो भी साती मात्र 15 दिनों में अपनी तयारी अच्छा करना चाहते हैं तो एक क्रेस कोर्स भी बनाया गया है उसके लिए ठीक है तो हिंदी साहत का सरबाद एक बेवस्तित और लोकप्रिय इतिहास गरंत कौन सा है 24 का अंसर आपको चेन करना है और 24 का अंसर आपका B नमबर बिलको सही है बी नमबर राइट आंसर बेरी गोड हिंदी साहे तितियास लेकरन में आचार सुकल का प्रिथम क्रांती कारी कदम क्या था बताएं प्रश्निक रमांग 25 में वीडियो को लाइक करें जो भी जोनियर सुपर्टेट के अंतिम दिनों में हिंदी की दोस्तों तैयारी करना चाहते हैं वो एक क्रस्कोर्स बनाया गया उनके लिए 599 का उस क्रस्कोर्स में आप बहुत अच्छा कर सकते हो तैयारी कर सकते है अगर अभी तक आपने नहीं की है तो 25 का अंसर है 25 में आपको चेन करना है और आपका जो ये नंबर है वो बिलको सही हो जाएगा किसर आप भरंस साहित को हिंदी साहित से अलग वान कर उसे पूर्व पीठक्या के रूप में प्रस्तुत करना एक बहुत ही क्रांतिकारी कद सम था एक नम्मर आपका बिलको सही हो जाएगा ठीक है बैरी गोड आचार रामचन सुकले के अनुसार किसकी रचनाय साहित्य कोटी की नहीं है 26 का आंसर बताना है राइट आंसर सभी लोग चैन करेंगे आपको पता है दोस्तों की बीर गाता काल आदी काल को रामचन सुकल ने कहा था आदी काल को रामचन सुकले के अनुसार किसकी रचनाय साहित्य कोटी की नहीं है तो प्रशन किरमांग 26 में आपने सही आंसर लगाया कि सर सिद्धों और योगियों की नहीं है अब सिद्धों की बात आईए तो सिद्धों की संख्या भी आप बता दो सिद्धों की संख्या कितनी थी और नाथों की संख्या कितनी थी जल्दी से बताओ क्वेस्चन पूछ लिया जाता है सरल है लेकिन अच्छा क्वेस्चन है आपसे यहां पर हिंदी साहित इतियास का वह प्रमोख गरंत जो अभी तक अधूरा है बताईए कौनसा गरंत जो अभी तक अधूरा है बहुत बढ़िया प्रशन आपसे पूछा गया है दोस्तों एक क्वेस्चन आता है परिक्षाओं में पूछा जाता है लेकिन आपको पता होना चाहिए कि वह गरंत कौनसा है जो आज तक अधूरा ही है बताएं बहुत अच्छा प्रशन है आपको पत पूल आधा नहीं दिया जाता किसी को गलती नहीं करना आधा से क्या बनेगा शुमन हिंदी साहित का दूसरा इतियास लेखना बच्चों का खेल है क्या बच्चन का तु बच्चन से हैं हिंदी साहित का दोस्तों समीक चातमक इतियास प्रोफेसर बासुदे उसेहने लेखा और हिंदी साहित का आलोच नातमक इतियास के डाक्टर रामकुमार बर्मा का है और यही गरंत जो है यही गरंत क्या है अधूरा है क्या है अधूरा कौनसा डी नंबर बैरिगोड अंगला क्वेस्चन हिंदी साहित के इतिहास को आलोचनात्मक धंग से समझाने का स्रे किसको है आलोचनात्मक धंग से पूचा गया अब हिंदी साहित का आलोचनात्मक इतिहास नहीं पूचा गया अहां पर हलाकी विकलमा भी नहीं है लेकिन आलोचनात्मक धंग से समझाने का स्रे किसे है यह आप से पूचा गया 29 में बताइए शबी लोग लाइक कर दो शबी साती लाइक भी किया करें दोस्तों और बताएं आपका प्रशने हैं बहुत बढ़िया प्रश्न है 28 का और 28 में आपने बताया कि सर पदों लाल पुन्ना लाल बक्सी वेरी गोड बहुत बढ़िया अब आपको बताना है हिंदी साहित इतिहास की रूप रेखाम से योक्त हिंदी के मुसलमान कभी नामक पुस्तक के लेखक कौन है हिंदी के कौन है प्रश्ने किरमांग 29 है सभी लोग लाइक करें ये से असन रोज 9 बजे चलेगा दोस्तों आपको 29 का आंसर बताना है बताये 29 में 29 में सीधा आंसर जा रहा है कि सर हिंदी के मुसलमान कभी नामक पुस्तक के जो लेखक है गंगा प्रिसाद से हैं गंगा प्रिसाद स का बीजक कहा गया बहुत बढ़िया प्रश्न है 30 नंबर केसे साहित इतियास गरंत को आदुनिक साहित संपत्ती का बीजक कहा गया है ये क्वेस्चन है आपका नीचे लिंक दी है हिंदी साहित के एप की तो एप को सभी लोग डाउनलोड कर सकते हैं प्रश्ने किरमांक 30 मे आपका उत्तर चला जाएगा डी नंबर यानि कि हिंदी पुस्तक साहित माता प्रसाद गुप्ते माता प्रसाद गुप्ते इसको दोस्तो आदुनिक साहित संपत्ती का बीजक कहा जाता है किस गरंत को कहा जाता है हिंदी पुस्तक साहित बोले हिंदी पुस्तक तो हमारी मा तो ये माता प्रसाद गुपत जी का गुरंत है, अंगला कोश्चन, किसने अपने इतियास गुरंत में साहित के विकास के साथ साथ, संबेधना के विकास को भी देखानकित किया है, किसने किया है अपने इतियास में, प्रशन किरमांग 31 का अंसर, लाइक करते हुए आँगे ब यहाँ पर 30 बन का आंसर बताएगा उसका आंसर हो जाएगा एक नमबर यानि कि डाक्टर राम स्वरूफ चत्रुवेदी ये नमबर आपका बिलको सही है बहुत बढ़िया अंगला कोस्चन हिंदी साहित के इतियास में काल बिभाजन का सबसे पहले प्रयास किसने किया एक बढ़िया कोस्चन आपसे पूछा गया सबसे बनेगा सबी लोग बताएंगे काल विभाजन का सबसे पहले प्रयास किसने किया गारसादा तासी ने डाक्टर गिरियर्शन ने राम चंदरे शुकले ने या फिर मिस्टर बंधुआ ने बताइए अरविंदे आदव जी 32 का अंसर और 32 में आपका सीधा सीधा जा रहा ह कि सरकाल विभाजन तो गिरियर्शन ने का किया है सबसर्वे प्रतम डाक्टर गिरियर्शन ने अपने साहिट इतियास गरंत में आरविंदे काल को कौनसा नाम दिया है अधी काल चारण काल प्रारंभे काल चारण काल या फिर गाता काल क्या नाम दिया 33 में 33 का बताईए और लाइक जलू करिया आप लोग लाइक नहीं करते हो है ना 33 में आपको बताना है गुरू दक्षना देखे नहीं जाते हो गुरू दक्षणा में कम से कम लाइक करके ही जाया करो आप लोग 33 का अंसर राइट अंसर है चारणकाल यानी शी नंबर शी नंबर राइट अंसर बेरी गोड जार्ज गिरियर्सन ने हिंदी साहित का आरंब कब से माना वो कब से माना है ये आप से क्वेश्चन पूछा गया और सीधा आंसर है आट बी सती से कब से माना आट बी सती यानी सी नंबर दी मॉडर्न वरनाकुल लिट्रेचर आप इंदोस्तान के के सद्याय में काल विभाजन का इस पस्ट निर्देश है ये दोस्तों जो ये गरंत है ये 1888 में प्रकासित हुआ ठीक है और इसमें सबसे पहले काल विभाजन किया गया अंग्रेजी भासा में प्रकासित हुआ है ना बंगाल की असियाटिक सॉसाइटी आप दोस्तों इसके पत्रिका के विशेशांक में प्रकासित हुआ लेकिन आ आपको बताना है 35 का आंसर है आपका किसर बारबे अध्याय में कौन सी अध्याय में बारबे अध्याय यानि आपका उत्तर D नमबर जो लगाया है बहुत बढ़िया आसा जोसी जी वेरीगड हिंदी साहित के आदिकाल को आरंबेकाल नाम से अभी हीत किस ने किया बहुत अच 36 का आंसर आपको चैन करना है और सीधा आंसर जा रहा है किसर आरंबेकाल जो नाम दिया है वो दिया है किसने मिश्र बंधुओं ने यानि कि आपका जो एक नमबर है ये तीन भाई थे तीनों भाईयों के नाम लिखिए कमेंट में जल्दी से एक नमबर आपका मिश्र अग्यात काल का उलेक है दोस्तों उनकभियों का विवरण है जिनका निश्चे समय ज्यात नहीं है ठीक है यानि बी नमबर यहां पर सही हो जाएगा अंगला कोश्चन 38 का अंसर बताईए आप लोग तो हिंदी साहे तितियास ग्रंतों में काल विभाजन के लिए कितनी पद् पद्धतियां है एक अच्छा कोश्चन आप से पूचा गया 38 में बताईए लाइक करिए पटाक से सेर कर दीजिए अपने मित्रों तक हिंदी साहे तितियास ग्रंतों में काल विभाजन के लिए कितनी पद्धतियां है प्रश्चन किरमांग 38 और 38 का अंसर हो जाएगा कि सर इस चार पद्धतियां है कितनी चार चार पद्धतियां है नाम लिखिये पटाक से कौन कौन सी चार पद्धतियां है और यहां पर अंगला ही कोश्चन पूचा गया एप ए के ने आ हिस्ट्री आफ हिंदी लिटरेचर में हिंदी साहे तितियास को कितने कालों में बिभाक् आखाये, चार, पास्च, छे या फिर साथ बताएं, प्रश्ण बताना है कि F.E.K. ने History of Hindi Literature में Hindi سाहित को कितने कालों में दोस्तो भिबुक्त किया, तब आपका उत्तर आया है कि साथ्ट चार कालों में, कितने कालों में अफिके इने चार कालों में यानि की एक नमबर आपका बिलकुर शाई है बहुत बढ़िया अंगला कॉस्चन किसने हिंदी की स्यासवा वस्ता के ब्रत्तों का बर्नन करने के उपरांत काल विभाजन का आधार हिंदी साहित में उठने बाले महत्पून आंदलोनों को दोस्तों बनाया काल विभाजन का आधार जो है आंदलोनों को बनाने बाले जो बिद्वान है वो बिद्वान कौन है उन बिद्वान का नाम आपको बताना है प्रस्ष्न किरमांक 40 में 40 में बताईए किसने बनाया बहुत अच्छा कोस्चन है 40 का आंसर आपको चैन करना है और जितने भी हमारे साती हैं दोस्तो सभी लोग लाइक जरू करें और सेल्फ स्टेडी किलासे से आपको डाउनलोड कर लें प्रश्न किरमांग 40 का आंसर आपका बिलको सही है कि सर आंसर D नमबर लगा दो D मैंने आंसर लगा दिया बिलको राइट आंसर very good D आपका सही है किसे साहे तितियास कार ने जनता की चित्त बिर्टियों को काल विभाजन का आधार बनाया बहुत बढ़ी अपर बढ़ी आंसर आना चाहिए जनता की चित्विर्तियों को काल विभाजन का आधार बनाने बाले विद्वान कौन है बताएं जल्दी से बताएं किस साहित तितियासकार ने जनता की चित्विर्ति को काल विभाजन का आधार बनाया है प्रश्न किरमांग को 41, 41 का अंसर आपको चैन करना है तो 41 में सभी लोग आंसर बता रहा है कि सर ये जनता की चित्विर्टी को काल विभाजन का आधार बनाया किसने राम चंदर शुकल ने यानि कि आपका ये नमबर बिलको शही आचार राम चंद सुकल ने अपने साहित इतिहास को कितने कालों में विभाजित किया साहित इतिहास को इनका एक ग्रंथ है कौन सा हिंदी साहित का इतिहास सभी को पता है अब इस हिंदी साहित के इतिहास में हिंदी साहित को कितने कालों में विभाजित किया है कि प्रश्न किरमांग 42 का आंसर बताना है देखते हैं कौन कौन सही उत्तर बताता है बताईए कितने कालों में बिभाजित किया बहुत बढ़ी आंसर बी नंबर यानि चार भागों में बिभाजित किया है चार कालखंडों में बिभाजित किया सभी का आंसर सही आया है बीर गाता काल लाम के बुरुद्ध सर्व प्रमो का अपत्ती है बताइए क्या अपत्ती है चार विकल्प हैं क्या अपत्ती है जिन गरंतों के आधार पर एह नामकर्ण किया है उनमें धारमिक्ता का प्रधान नहें उनमें स्रंगार रस्भी है उनमें कुछ आपराप और कु 43 का अंसर 43 में आपको चैन करना है और 43 में शबी का अंसर हो जाएगा कि सेर उसमें कुछ आपराप और कुछ परवर्ती काल की क्या है रचनाय है उत्तर हो जाएगा आपका विकल्प नमबर C C आपका राइट आंसर very good हिंदी साहित के आरंबिक काल का सरवादे को पियुक्त नाम क्या है साथ ही आपको बताना है यहाँ पर कि बीर गाता काल किसने कहा सिद्ध सामंत काल किसने कहा आदी काल किसने कहा चारण काल किसने कहा तो यहाँ पर सरवादे को पियुक्त नाम सिद्ध सामंत कार राहुल सांकृत्यान ने कहा बीर गाता कार रामचन सुकले ने कहा चार अनकाल दोस्तो गिरियरसन ने कहा और रामकुमार बर्मा ने भी कहा ठीक है आचार सुकले ने अपने साहित तितियास ग्रिंत में लगबक कितने वर्सों तक के साहित पर प्रिकास डा यह आपका question है नीचे हिंदी साहित की दोस्तों आपके app की link दी है तो आप हिंदी साहित की app को download कर सकते हैं यहां पर आपको chain करना है 45 नंबर का प्रशने 45 नंबर में आपका सही answer क्या हो रहा है बहुत बढ़िया प्रशने है 45 में पुर आपका उत्तर यहां पर चला जाएगा क्या एक नंबर 950 बरस का कितने बरसों का 950 बरसों तक के साहित पर प्रिकास डाला है क्यानि कि आपका एक नंबर 950 बरस बिलकुल सही है ठीक है किसके साहित इतियास ग्रंत में आदिकाल के लिए चारणकाल सब्द का प्रयोग नहीं हुआ किसके नहीं हुआ बहुत अच्छा कॉस्चन है किसके साहे तितियास ग्रंत में आदी काल के लिए चारनकाल सब्द का प्रियोग नहीं हुआ प्रश्निक रमांग 46 में आपको चैन करना है और 46 का सीधा आंसर जा रहा है क्या जा रहा है बताए किसके साहे तितियास ग्रंत में आदिकाल के लिए चारणकाल सब्द का उप परियोग नहीं वा, यानि कि यहां पर आपके तीन कोईस्चन बर रहे है दोस्तों, वो आपको ध्यान रखना है कि गिरियर सन्ने भी चारणकाल कहा, रामकुमार बर्माने भी चारणकाल कहा, और F.E.K.E. ने भी चारणकाल कहा अगर किसी ने नहीं कहा तो वो है डाक्टर रमा संकर सुकल रसाल यानि कि श्री नम्मर आपका साही है ठीक है बेरी गुड हिंदी के आधिकाल को सिद्ध सामन्त योग किस ने कहा बिकल्प है बिना बिकल्प के बताए सिद्ध सामन्त योग किस ने कहा प्रश्न किरमांग 47 में सभी से आंसर बनेगा लाइक करते चलिए वीडियो को सेर करते चलिए अपने मित्रों तक सिद्ध सामन्त योग किस ने कहा ये आपका क्वेस्चन है सेर करिए दोस्तों, सिद्ध सामंतियो किस ने कहा, और यहाँ पर आपका सही आंसर चला जाएगा, किसर पंडित राहुल सांकृत्याइन ने सिद्ध सामंतियो कहा, यानि डी नम्मर आपका बिलकुँ साही बैरिगोड, आदीकाल का विशद विशलेशन करने का जो स्रे है, व रामकुमार बर्मा या फिर आयोध्या शेह अपाध्याय हरियोध यानि कि प्रश्न किरमांग 48 का आंसर चैन करना है और आदीकाल का बिसद बिसलेशन करने का जो स्त्रे है वो स्त्रे जाता है किसको जाता है ऐसे कितने साती हैं जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया और आंसर हो जाएगा हजारी प्रसाद दोवेदी हजारी प्रसाद दोवेदी के तीन गरंतों को आपको कमेंट में लिखना है जल्दी से लिखिए आदीकाल की सीमा अबदी क्या है सीमा अबदी बताईए चटी सताबदी से नौवी सताबदी तक या फिर दोस्तों सात सतावदी से 70 सतावदी तक 8 भी से 11 भी या 11 भी से 14 भी सतावदी तक प्रश्निक रमंकर 49 49 का आपको चेन करना है 49 में आपका सीधा आमसर क्या जा रहा है कि सर जो आदिकाल की समय अब्दी है वो क्या है सेमाई अब्दी बताना है आदिकाल की और सीधा आंसर आपका चला गया कि 11 सताब्दी से लेकर के 14 भी सताब्दी जो है इसकी शमाई सीमा मानी जाती है डी नमबर आपका सही है डी नमबर जिनों ने बताया उनका आंसर सही हो जाएगा 5049 में हिंदी साहित के आदिकाल को अपवरेंस काल किसने कहा बहुत बढ़िया कॉस्चन है प्रशने किरमांग 50 में लाइक कर दो सबी लोग शेयर कर दो अपने मित्रों तक दोस्तों और इतना अच्छा कॉस्चन आपसे पूछा गया जो की सबी से बनेगा बहुत ही अच्छा कॉस् ने भी कहा था और दोस्तों किसने कहा था गुलेरी जी ने भी कहा था चंद्रधर सर्मा गुलेरी और धीरेंद्र बर्मा दोनों ने कहा था अपवरेंस काल आदिकाल को बीजवपन काल किसने नाम दिया बीजवपन काल लाम किसने दिया बताएं प्रशने किरमांग का आपक हिंदी साहित के जूनियर सुपर्टेट के हिंदी के मौडल पेपर में एड़ भी सल लेना है वो मात्र 350 में 20 मौडल पेपर हल कर सकते हैं और महाबीर पर साथ दुवेदी यानि बी नम्मर आपका राइट आंसर आदी कालीन साहित का प्रमुक रस है तो कौनसा है प्रमुक रस का जो प्रमुक रस है वो रस है बीर कौनसा है बीर यानि आपका सी नमबर बिलको सही है शी नमबर आपका राइट आंसर है आचार रामचन सुकल ने आदी काल के तरतिये प्रकरण में किसका विबेचन किया आदी काल के तरतिये प्रकरण में बताना है आपको बताएं किसक किरमांग को 53 का आंसर और 53 में आपका आंसर क्या हो जाएगा देखते हैं बहुत सारे लोग गलत बताएंगे इस क्वेस्चन को थोड़ा सा घुमा के पूचा गया है लेकिन क्वेस्चन बड़ा अच्छा है कि आचार रामचन सुकली ने आदिकाल के तरतिये प्रक्रण में किसका विबेचन किया है कौन-कौन सही बतारा प्रशन किरमांग 53 में 53 में बहुत सारे लोग गलत बताएंगे मुझे पता है और बहुत सारे लोगोंने सही आंसर लगाया कि सर बीर गाता काब्ब का इन्होंने क्या किया है यहाँ पर आदीकाल के पूँचा गया था आदीकाल के त्रतिय प्रकरण में हैना हिंदी साहित के त्रतिय प्रकरण नहीं पूचा तो आपका Ciper पर बिल्कु सही है पंडेत हजारी परसाद दुवेदी ने भक्ति साहित से بास्त्वेक हिंदी साहित का आरंब माना है क्योंकि माना है क्योंकि आदिकाल से लेकर भक्तिकाल तक की रचना है पुरानी हिंदी में मिलती हैं आदिकाल इन हिंदी उलटबासी सेली के कारण दुरूर है पुरानी हिंदी में ब्रामणों के कर्मकान डेबं वरनासरम व्यवस्ता पर तीबर प्रहार किया गया या फिर अप भरंसा भास हिंदी भक्ति काल तक आते आते काब भासा के रूप में इस्थापेत बताएं प्रशने किरमांग 54 का अंसर 54 में आपको चेन करना है और 54 में आपका सीधा अंसर जा रहा है कि सर अच्यार पंडे थजारी पर साथ दुवेदी ने भक्ति साहित से और हिंदी का स्वरूप क्या हो जाता है इसपस्थ हो जाता है यानि कि D नंबर हिंदी का सबसे प्राचीन चंद कौनसा है बहुत अच्छा क्वेश्चन हिंदी का प्राचीन चंद कौनसा है 55 में आपको चेन करना है लाइक जरू करें सभी साती हिंदी का सबसे प्राचीन चंद कौनसा माना जाता है फ्रशन किर्मांग को 55 में बहुत अच्छा क्वेंच है और सीधा सीधा आंसर आपने बताया कि सरफ प्राचीन चंद है दोहा हिंदी का सबसे प्राचीन चंद दोहा है आदि कालिन साहित के संबंध में कौनसा कतन सत्य है ये 56 का अंसर आपको बताना है आदी कालिन साहित सुध अपरणस में है आदी कालिन साहित सुध अपरणस अभास हिंदी में है या फिर आदी कालिन साहित सुध प्राकृत में है तो आपको चैन करना है और प्रश्न किरमांग को 56 में कि आदी कालिन साहित अपरणस अभास यानि कि आपका जो C नंबर है वो बिलकु सही है आप भ्रेंश को पुरानी हिंदी मानते हुए हिंदी साहित का आरंब साथ भी आट भी सदी किसने माना है फिप्टी सेबिन में आपको चेन करना है अब व्रन्स को पुरानी हिंदी मानते हुए छिंदी सायत का अरम्ब सात भी आठ भी सधी किसने माना है ये प्रसना आपको कमेंट में लिखना है अपने अना record दोस्तो इसी प्रकार से सभी साति कि भक्ति आंदोलन को इसायत की देन किसने माना है जल्दी से आपको बताना है कमेंट में लिखना है और लाइक कर देना है भक्ति आंदोलन को इसायत की देन किसने माना है ये आपको चेहन करना है चेहन करिए शबी साती चेहन करेंगे भक्ति आंदोलन को इसायत की देन मानने बाले जो विद्वान है वो विद्वान कौन है कौन बताएगा शब से पहले और सब से पहले बताया है कि सर ईसाइत की जो देन माना है वो माना है किसने गिरियर सन ने किसने माना है गिरियर सन यानि आपका एक नमबर जो है वो बिलकुर सही हो जाएगा ये नमबर आपका रा प्रशन प्रश्न के तू का आंसर आपको चेन करना है। किसने माना है प्रश्न किरमांक टू का आंसर और टू में आपका उत्तर हो जाएगा हजारी प्रिसाद दुवेदी यानि कि आपका जो बी नम्मर है वो बिलकुल शाई है बी नम्मर आपका राइट आंसर है पराजाई के बाद व्यक्ति अपनी आध्यात्मिक स्रिष्टा प् प्रश्न किरमांक तीन में आपको बताना है राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा तीन का बताएं और एक बार वीडियो को लाइक करके अपने मित्रों तक शेयर जरूर करने साथ यो इतने अच्छे क्वेस्टन जो आपके लिए बहुत ही इंपोर्टेंट हो सकते हैं परा कथन आपको बताना है कि कथन है किसका और बहुत सारे लोगों ने बता दिया सी लेकिन इसका सही उत्तर है बाबु गुलावराय क्या है इसका सही उत्तर बाबु गुलावराय यानि कि आपका जो बी नमबर है दोस्तो बी नमबर आपका यहां पर सही हो जाएगा ठीक है ब दोस्तो बिकल पनुसार उत्तर बताना है स्वरने काल और स्वरने योग में मतबेद नहीं करना है यहां पर है ना यह क्वेस्टन जैसा पूंचा गया है इसमें आप क्या उत्तर लगाओगे बताइए प्रश्न किरमांक चार का आंसर तो स्वरन काल और स्वरन योग यहां पर मतभेद करना है दोस्तों बिलकुर शही है यहां पर स्वरन योग किस ने कहा और स्वरन काल किस ने कहा ऐसा अगर कॉस्चन आता है तो आपको मतभेद करना है स्वरन काल और स्वरन योग में तो बताइए यहां पर राइट आंसर क्य हो जाएगा आपका दोनों आफसन हैं आपके पास एक तो गिरियर सन भी दिया आपके पास और एक डाक्टर स्याम सुन्दर दास भी दिया है देखते हैं कौन-कौन सही उत्तर बता रहा है बताईए और बहुत सारे लोगों ने बिल्कु सही आंसर बताया है कि सर स्वर्न काल क हाता किसने गिरियर सन ने लेकिन स्वर्न यूग जो कहा था वो स्याम सुन्दर दास ने कहा था अगर इस प्रकार का क्वेश्चन आए तो आपको सी नमबर लगाना है ठीक है अगर यहाँ पर स्वर्न यूग की जगा अगर काल होता तो आप जार्ज गिरियर सन लगाते ठी जार्ज गिरियर्सन बोले काल के सामने गिरे गिरे तो गिरियर्सन है ना तो काल कहा किसने जार्ज गिरियर्सन ने योग कहा किसने सियाम सुन्दर दास ने यहाँ पर आपका उतरस्टी नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा ठीक है हिंदी साहित के इतियास में नामकरण की पांच में सभी साती एप को डाउनलोड कर लें एप की लिंक नीचे दी है दोस्तो और जिन भी सातीयों को दोस्तो क्या करना है ओपी चिंपा जी बिलकुल बहुत बढ़िया हिंदी साहित के तियास में नामकड़की देश्टी से कौन सा काल सबसे कम बिबादा इस पद रहा ह ये आपको बताना है प्रशने किरमांग पांच में और पांच का उत्तर आपका चला जाएगा भक्तिकाल यानि आपका डी नंबर बिलकुँ सही हो जाएगा कि कम बिबादा इस पद रहा है भक्तिकाल बैरी गॉड अंगले क्वेस्टिन क्यों आते है दोस्तों अंगला किसने कहा है प्रशने किरमांग छे में भक्तिको धर्म का रसात्मक रूप किसने कहा है ये प्रशने किरमांग का आपका छे है छे का आंसर आपको चैन करना है सबी साती चैन करेंगे जल्दी से नीचे लिंक दी है एप की एक तो हिंदी साहित का आपका एप है और एक है दो का रसात्म का रूप किस ने कहा ये प्रश्न किरमांक 6 का अंसर आप से पूचा है और सभी लोगों ने बिलकुँ सही बताया कि सर आचार शुकले ने कहा यानि बी नम्मर आपका बिलकुल शही है बी नम्मर राइट अंसर बेरी गोड भक्तिकाल को हिंदी साहित का स्वर्न य कहा जाता है क्यों कहा जाता है प्रश्न किरमांक 7 का आंसर बताना है साथ का राइट आंसर क्या हो जाएगा भक्तिकाल को हिंदी साहित का स्वर्न योग कहा जाता है क्यों कहा जाता है यह उत्तर आपको चैन करना है और यहां पर आपका उत्तर क्या होता है देखते हैं कौन कुछ सही उत्तर बता पाता है यह है प्रस्ञन आापका चैन करना है लाइक करना है सीयर करना है और इस ip Crusist नम्बर आपको जोड़ी रहना है और यहां पर आपने उत्तर बता दिया B इसकाल की रचनातियां त ل्ोक प्रिये एवा मुत्करष्ट हैं यानि की बी नमबर आपका बिलकुल सही है ठीक है बहुत बड़िया बी नमबर आपका राइट आंसर हो जाएगा भक्ति आंदोलन को इसलामी आकरमण से पराजित हिंदू जनता की असहाई एवा मिरास मना इस्तिती से किसने जोड़ा है प्र नमबर बहुत बड़िया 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 राम इसलामी आकरमण से पराजित हिंदू जनता की असहाई एवा मिरास मना इस्तिती से किसने जोड़ा प्रश्ने किरमां का आठ का आंसर और आप लोगों का आंसर बिलकुल सही आरहा है इसमें अगर टिक लगा देना सी नमबर लगा देना जो कि आपका बिलकुल शही है बेरी गुड बहुत बढ़िया यहां पर आ जाते हैं भक्ती दिर्विड उपजी लाए रामानंद एक किसने कहा है यह आपको बताना है बताएए चिंपा जी प्रश्न किरमांक 9 और पीस सी आ रहा है क्या चिं ने कहा प्रश्न किरमांक 9 में और 9 का सीधा अंसर आपका जा रहा है किसर यह कहा है किसने कबीर ने किसने कहा है कबीर यानि कि आपका जो डी नमबर है यहां पर आपका डी बिलकुल शही हो जाएगा रामा नुजाचार के गुरू कौन थे प्रश्न किरमांक 10 रामा नुज रामानुजाचार के गुरू कौन थे ये आपका question है प्रशन किरमांक 10 में अपन को प्रशना नुसार उत्तर बताना है तब आपका right answer यहाँ पर क्या हो जाता है बताए लाइक करना है सबी सातियों को share कर दो अपने मित्रों तक self study classes app download कर लो self study classes app download कर लेना है रामानुजाचार की गुरू कौन थे तो उत्तर हो जाएगा यह नंबर यानि की काची पून कौन थे काची पून यह नंबर जिन्हों ने बताया right answer किसके भक्ति परक गीतों का संकलन अभंग के नाम से जाना जाता है बताएं किसके भक्ति परक गीतों का संकलन अभंग के नाम से जाना जाता है कि प्रश्न किरमांक आपका ग्यारा है तो आपको बताना है उत्तर क्या हो जाएगा ग्यारा नंबर का राइट आंसर बताना है लक्षमी जी और अभंग के नाम से जाना जाता है वो है दोस्तो कौन नाम देऊ एक नंबर नाम देऊ बिलकुल सही हो जाएगा ठीक है बहुत बढ़िया नामदेव आपका राइट अंसर हिंदी भक्ती काब का सुबारंब किसकी रचनाओं में माना गया है बताएं अपन ने पढ़ा था दोस्तो कि कबीर के पहले रैदास और नामदेव आते नामदेव का जन्म बताईए कब हुआ था नामदेव का फटाक से बताना है और प्रश्न किरमांक बारा में आपको चैन करना है और बारा का अंसर है कि भक्ती काब का जो सुबारंब है वो किसकी रचनाओं से माना जाता है तो बहुत सारे लोग कबीर बता रहे हैं सूरदाश बता रहे हैं तुलशी बता रहे हैं लेकिन यहां पर आपका उत्तर हो जाएगा नाम देओ यानी बी नमबर आपका बिलकुल शाही है जिन्होंने भी बताया है नाम देओ का जन्म कब हुआ आपको कमेंट में लिखना है बताईए कब हुआ नाम देव का अपन ने पड़ा कि इनकी भक्ती परग्गीतों का संकलन अभंग के नाम से जाना जाता है है ना और भक्ती काब का शुबारा में किसकी रचनाओं से माना गया तो नाम देव की खीक है बहुत बढ़ी या दिब्बे प्रबंदम काब संकलन है दोस्तों तो बताईए किसका है दिब्बे प्रबंदम शबी लोग बताएंगे प्रशने किरमांक 13 जब दोस्तों आप से करमबद्ध पूछा जाता है तो आपको पता होनी चाहिए कि सर पहले नाम देव रेदास और फिर बाद में आते हैं कबीर है ना प्रशने किरमांक 13 क आपका उत्तर हो जाएगा किसर कि आलबार भक्तों का काब संकलन है दिब्बे प्रबंदम ठीक है बहुत बढ़िया यह श्री नम्मर आपका सही हो जाएगा लेकिन आपको बताना है कि आलबार भक्तों की संक्या कितनी है आलबार भक्तों की संक्या कितनी है और आलबार भक में एक दोस्तों क्वंती महिला संत भी थी उनका नाम क्या था वो भी आपको बताना है बताए आलबार भक्तों के बारे में ये दिब्ब प्रबंदम काब शंकलन है आलबार भक्तों का इनकी संख्या आपको बतानी है आलबार का साब्दे कर्थ भी आपको चेन करना है प्रश सीधा सीधा उत्तर जा रहा है कि सर आलबार सब्द का जो साबदे कर्थ होता है वो होता है मगन होना, क्या होता है मगन होना, यादि आपका डी नमबर बिलकुल शाही है, डी नमबर साइई, वेरी गौड, निर्गोड एवं सगोड दोनों प्रिकार की भक्ति का मुख लक्छ ठीक है इसी प्रकार निर्गोण एबमसगोण दौनव प्रकार की भक्ती का जो मुखल अक्षण है वो मुखल अक्षण आपको चैन करना है प्रश्ण किरमांग 15 में सेल्प स्टेडी किलासे से एप डाउनलोड कर लो और हिंदी साहित के एप की नीचे लिंक दी है तो लिंक स से आप जोड़ सकते हो जिन भी सातियों को डेली प्रेक्टिस सेट लगाना है उनके लिए कोर्स लांच किया गया डेली प्रेक्टिस का तो आप डेली प्रेक्टिस कर सकते हैं दोस्तों 499 में 365 दिन रोज एक टेस्ट आपको मिलेगा ठीक है तो यहाँ पर प्रश्ण किरमा आपका पंद्रा है और पंद्रा है भगबत विस्यक रती एवं अनन्निता यानि कि आपका जो यह नंबर है वो बिलकुल चाहिए इस सगोन निर्गोन दोनों प्रेकार की भक्ति का क्या है मुख लक्षण है ठीक है नमाल बार के गीतों का सबसे पहले संपादन किस ने किया बताए लोकेश जी संत एक नात ने नात मुनी ने ग्याने सुर ने या फिर नाम दियो ने नमाल बार के गीतों का सबसे पहले संपादन किस ने किया यह प्रशने किरमांक सोला का अंसर आपको चैन करना है और दोस्तों यहां पर नमाल बार यानि की जो बी नंबर है यह बी नंबर आपका सई हो जाएगा ठीक है यह नात मुनी ने किया है ठीक है बहुत बड़िया आलबार गायकों की शंक्या क्या थी आलबार गायकों की शंक्या कितनी थी तो आपने पहले ही बता दिया कि सर आलबार भक्तों की शंक्या थी बारा है बिलकुर शही है बारा तो रामानंद के सिस्तियों की संख्या भी कितनी, बारा, ठीक है, ये भी अपन को याद कर लेना, अब आपको बताना है, भारत भारती का रचनाकाल क्या है, जल्दी से बताए भारत भारती मेत्री शणगुप्ति की, आरबार महिरा संत का नाम क्या है, तो सबी को पता है कि सर अंडाल है, बिल्कुल सही अंसर, डी नमबर, ठीक है, नेक्स्ट है, रामानुजाचार ने किसकी उपासना पर जोर दिया, प्रश्न किरमांको 19 का आंसर आपको चैन करना है, प्रश्न किरमांको 19 में आपको बताना है, राइट आंसर आपका क्या है, बहुत बड़ बढ़ एक तो राम भक्ती साखा और दूसरी क्रश्न भक्ती साखा दौनों ही साखा हैं दोस्तों क्या मानती हैं विश्णू का आउतार मानती हैं राम भक्ती साखा राम को विश्णू का आउतार मानती हैं और क्रश्न भक्ती साखा बाले क्रश्न को विश्णू का आउतार मानते हैं अब धूत किसे कहते प्रश्न किरमांग 20 का अंसर बताना है अब धूत किसे कहते अरुन राजपुजी प्रश्न किरमांग 20 में डाइट करना है सेर कर देना अपने मित्रों को मदवाचार के अनुयाईयों को निमबार्क के बेरागियों को रामानंद के बेरागियों को या पिर चेतन्य के सन्यासियों को यानि कि 20 नंबर है और 20 में आपको चैन करना है और आपका उत्तर है कि सर अब दूत पूचा है आपने तो ये कहा जाता है किसे कहा जाता है 20 में अनिल कुमार जी बहुत बड़ी आंसर रामा नंद के बैरागियों को याणि आपका C नंबर बिलकुल शही है बहुत बड़ी आंसर बैर इगोड अच्छे से आंसर बता रहा है जब हम भक्तिकाल पढ़ रहे हैं, तो भक्तिकाल में भक्ती ही होगी, ठीक है, प्रश्न कर्मांक 21 है आपको 21 में आपको चेंड करना है, कि रामा नंद ने नाराएन व्लचमी के स्थान पर किसकी उपासना पर जोर दिया प्रश्नी किरमां का आपका twenty one है और twenty one में आपका सीधा आंसर जा रहा है कि sir, Sita Ram की उपासना पर यानि C आपका सीधा बिल्कुल शही है सीधा Ram आपका राइट आंसर है ठीक है, very good योग साधना के प्रवर्तक तथा आदी गुरु कौन माने जाते हैं? योग साधना के प्रवर्तक और आदी गुरु कौन माने जाते हैं? बहुती बढ़िया कौस्चन है प्रश्न किरमांग का आपका दोस्तो 22 है 22 को आपको चैन करना है लाइक करना है और आपका उत्तर हो जा कि सर योग साधना के आधी प्रबरता को राधी गुरु जो माने जाते हैं वो कौन माने जाते हैं जल्दी से बताएं आपका राइट अंसर जा रहा कि सर बो जान बाने जाते हैं स्यो कौन माने जाते हैं स्यो यानि कि आपका डी नंबर जो है डी आप लोग लगा रहे हैं तो तो बिल्कों सही है पंकश कुमार जी। ठिक है कवंशा मने जाते है स्यो आधी गुरू पूचा गया प्रश्न को थोड़ा सा पढ़ना है आप लोगों को नहीं तो इतना बस पढ़ लो योग साधना की प्रवर्तक क्वन है योग सान्दा की प्रदक्त था आदी गुरु पूचा है तो आदी गुरु स्यो माने जाते हैं यानि कि बहुत सारे लोग कन्फ्यूज ये नंबर में लगा दिया आपको डी लगाना था ठीक है आपको अगर पूचा जाता दोस्तो नाथ पंत के प्रवर्तक कोन है नाथ मत के प्रवर्तक कोन है तो आप गोरक नाथ लगाते लेकिन यहाँ पर आदी गुरु आपसे पूचा गया तो आपको स्यो लगाना है है ना आपको संत मत का महत तो इसलिए है क्योंकि बे मानते हैं भक्ती चेत्र में जाती पाती का भेद सास्त्रिय ज्यान का महत्त यानि की प्रस्ण आपका 23 है, 23 में आपको चैन करना है और आपका उत्तर हो जाएगा कि सर की स्वर को मिलाने बाला गुरू है, यानि बी नम्मर आपका सही हो जाएगा, संत मत्त का महत्श्रिय है क्योंकि वे मानते हैं की स्वर को मिलाने बाला कौन है, गुरू है, यानि बी नम्मर आपका, राइट आंसर, नीमा किस कभी की माता का नाम था, बहुत अच्छा क्वेस्चन है, सभी से बनेगा, 24 में लाइक करते चलें सभी साती, और 24 का आंसर बतान है, इस किलास को अटेंड करें, रोज आप लोग, 24 में आपको चेंड करना है, और 24 में आपका है कि सर कभीरदास की माता का नाम था, नीमा, लेकिन प्रस ने अहीं तक नहीं रोका दोस्तों, आपको ये भी बताना कि कभीरदास का जन्म, कब हुआ, और कहां पर हुआ, मृत क्यों कहां पर हुई, ये तीन क्वेस्चन और साथ में बताना है, उत्तर भारत में बैसनाव भक्ती के संस्थापक कौन है, ये आपको बताना है, विकल्प अनुसर आपको चेंड करना है, प्रश्न किरमांक 25 में, संस्थापक पूचा गया दोस्तों, तो संस्थापक में आ संस्थापक कौन है, आपको चेंड करना है, 25 में, और 25 में आपका बिलकुँ सही आंसर हो जाएगा, रामानुज कौन है, रामानुज है ना, और रामानुज संस्थापक है, और दोस्तों आपको पता है, कि उत्तर भारत में राम भक्ती साका को जो फैलाने वाले थे, देखा था कि सर जो है आपको पता था कि भक्ति काल दो काब धाराओं में बट गया था सगौन और निर्गौन निर्गौन भक्ति का आदी स्त्रोत क्या है ये आप से question पूछा गया है तो सबी लोग बताएंगे 26 में और 26 का आपका सीधा आंसर जा रहा है कि सर निर्गौन भक प्रश्न किरमांग 27 में इसमार्ट बनना है तो क्या करना है बुलिस्तर संकर जी की पूझा करेंगे बहां से असीरबाद आएगा तो हम संकर बन जाएंगे बुद्धी मिल जाएगी तो यहाँ पर संकर अच्वार इसमार्थ संप्रदाए के क्या थे संस्तापक थे एक नम्मर आपका सही है यहाँ पर आपसे पूछा गया दोस्तो शुमेलित करना है कि सास्ता पूजक संप्रदाई कहां से संबंदेत है सहजिया संप्रदाई कहां से संबंदेत है पंच सका और बारकरी संप्रदाई कहां से संबंदेत है सूची एक को सूची दो से मिलान करना है और बहुत अच्छा question आप से पूचा गया है कि सास्ता पूजक संप्रदा है सास्ता सास्ता से वनेगा सस्ता सस्ता से क्या वनेगा बोले सस्ता है करेला करेला क्या है सस्ता है तो करेला से सस्ता हो जाएगा सास्ता पूजक संप्रदा है केरल ठीक है सहजिया संप्रदाय आप से पूचा गया तो सहजिया याद रखटी ना बोले सर बंगला सहज में नहीं मिलता की मिल जाता है कि वोले आपका सपना क्या है बोले हाँ एक गारी होना चाएए और बंगला होना चाएए मोटर कार होना चाहिए है ना तो बोले बंगला चहीज में नहीं मिलता तो याद रख्टेना सहजिया संप्रदाय कहां से संबन देते है तो आपका उत्तर हो जाएगा उत्तर हो जाएगा दोस्तो बंगाल से ठीक है पंच सका संप्रदाय पंच सका बुले पंच सका उड़ गए उड़ गए तो उड़िया से उड़ी सा पंच सका कहां गए उड़ ग ठीक है बारकरी संप्रदाए ये बारकरी संप्रदाए महरास्ट बोले महरास्ट बार करता है ठीक है तो ये तको याद रखते ना सास्ता पूजक संप्रदाए केरल से सहजिया संप्रदाए बंगाल से पंच सका ओड़ गए तो उडिया से उडीसा से बारकरी संप्रदाए महर से इनको यात कर लेना निरगुण का अब धारा को ग्यानासरै और प्रेमासरै दो भागों में विभाजित करने बाले बिद्वान कौन एंगणासरै और प्रेमासरै बताईये 29 का आंसर बताना है 29 में आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा लाइक करते हुए अपने मित्रों तक सेयर करिए और दोस्तों बने रहिए ऐसी ही अनेको ट्रेक आपको मैं बताऊंगा निर्गुन काबधारा को ग्यानसरई और प्रेमासरई दो भागों में विभाजित करने बाले जो बिद्वान कौन हैं बताएं बहुत अच्छा क्वेस्चन है ग्यानसरई में आपको बढ़ाया है कई बार 29 का अंसर बताना है और आपको पता है कि सरे निर्गुन काबधारा को जो ग्यानसरई साखा और प्रेमासरई साखा में बाटा है वो बाटा है किसने राम चंद्र श से पढ़ दो साधना के छेत्र में जो ब्रह्मा है साहित्य के छेत्र में बही रहस बाद है ये कथन किसका है ये कथन आपको बताना ये चार बिकल्प है आपको चैन करना है ये कथन किसका है अचार सुकल का अचार हजारी प्रसाद दुवेदी का खुरेशी जी महापंडित र अपने राम चंदर शुकल का ये नमबर आपका बिलकूर शही है ये नमबर राइट अंसर विश्णू का सरप्रतम उल्लेख कहां मिलता है बहुत बड़ या प्रशन है विश्णू का सबसे पहले उल्लेख कहां मिलता है और क्रशन का भी बता देना क्रशन का सबसे पहले उल् अंसर कहां जा रहा है देखते हैं कौन कौन सफल होता इस प्रश्ण को बताने में और विश्णू का सबसे पहले जो लेक मिलता है दोस्तों वो लेक मिलता है रिगवेद में लेकिन कॉस्चन यहीं तक सीमित नहीं है प्रश्ण का सबसे पहले लेक का मिलता ये भी आपको बता तो जल्दी बताओ बैय सणवाओ धर्म के संस्ताप को में नहीं है तो कौन नहीं है बैह सच्णों धर्म के संस्ताप को में कौन नहीं है प्रशनek रेमांग को थर्टी दोईतबाद की प्रवर्तक माने जाते हैं मदवाचार की बात करें तो ये दोईतबाद की दोस्तों प्रवर्तक माने जाते हैं निमबार्क की बात करें तो ये दोईता दोईतबाद के माने जाते हैं और दोईता दोईतबाद यानि कि उसे सनक संप्रदाई भी कहा जाता और कही सनक संप्रदाई आपकी TGT में पूछा था कि सनक संप्रदाई की प्रबरतक कौन है तो आप मैंने आपको बताया था कि निम्बू देत देत थक गए पड़ोसी को देत देत से दोईता दोईत निम्बार्क अब निम्बू को निम्बू अगर पड़ोसी को नहीं दोगे त सनक जाएगा तो सनक संप्रदाए निम्बार क्यात कर लेना भक्ति आंदोलन का सूत्रपात उत्तर भारत में ना होकर दक्षन भारत में हुआ था इसके मूल कारण में कौन सा कथन सत्य है बताइए प्रश्न किरमांक 33 है अच्छा कॉस्चन है शबी लोग बताएंगे फ्रीड का आंसर आपको चैन करना है पुर आपका उत्तर जा रहा है किसर यहां पर दक्षन भारत पूर्टा क्या था निरापद था निरापद था तो एक नंबर आपका सही हो जाएगा ये नंबर आपका राइट आंसर है बहुत बड़ी आंसर ठीक है बैरी गोड आंसर ये कथन सत है एक नंबर आपका बेरी गुड अदोयत दर्सन या अदोयत बाद के प्रबड़तक कौन है प्रश्न किरमांग 34 अदोयत बाद के प्रबड़तक कौन माने जाते हैं यह आपको बताना है उत्तर क्या हो जाएगा 34 का अंसर लाइक करना है मित्रों को सेर करना है से अपको दोस् अदुतिये हैं कि नहीं अदुतिये हैं ठीक है अदुतिये हैं तो अदुतिये से क्या हो जाएगा अदुत अदुत बाद और अदुत बाद के दोस्तों अचार संकराचार मान जाते हैं यानि कि आपका यहां पर डी नंबर अदुत बाद का पूचा है अदुत बाद के शंकर अदोईतबाद के संक्राचार बहुत बढ़िया सूची एक से सूची दो को मिलान करिए यहाँ पर आपसे दिया है सुध्धा दोईतबाद के प्रवर्तक कौन है यह आपको बताना अदोईतबाद के कौन है बिसिष्टा दोईतबाद के कौन है कौन है कौस्चन पूछा ही ज सही दिया है बोली सर सुद्धा दोईतबा सुद्ध बल बल से बल्लबाचार अदोईत अदुत्य कोने संकर तो संकराचार विसिष्ट कोने राम तो रामानुजाचार दोईतबाद मदबाचार ठीक है यहां से कोस्चन आता है अदोईतबाद के प्रबरता काचार संकर को क्यों कहा था 36 का अंसर बताएए उत्तर क्या हो जाएंगा उसमें शभी लोग बताएंगे प्रश्ण क्रमान थर्टी सिक्स का अंसर अदोएत बाद के प्रवरता काचार संकर को कुछ पुरान पंतियों ने प्रचन बोध्य कहा था क्यों कहा था एक वेस्चन आपको बताना है 36 का अंसर आपको चेन करना है और बहुत ही बढ़िया है दोस्तों बताएं 36 का अंसर और लाइक करना है अपने मित्रों तक सेयर कर देना है दोस्तों और जिन भी सातियों को एड़ेट जूनियर का मॉडल पेपर हिंदी नंबर 100 का मॉडल पेपर प्रेक्टिस करना है वो 350 में सेल्फ स्टेडी क्लासेस में आप मॉडल पेपर में 80 सल ले सकते हैं और यहाँ पर 36 का अंसर है तो यहाँ पर आपका D नंबर सही है कि बोध धर में सभी मनुस से समान है संक्राचार ने इसी कानूकरण किया था यानि कि आपका जो D नंबर है वो बिलकुश सही है ठीक है अदोइतबाद के अनुसार बताईए जीव और ब्रह्मा एक है क्या संसार सत्य है 37 का अंसर आपको चैन करना है और दो बिकल्पों में से ही आप उत्तर बता सकते हो अदोइतबाद यानि कि प्रबर्तक संक्राचार अब अदोइतबाद के अनुसार क्या सही है जीव और ब्रह्मा एक हैं यानि कि ये नम्मर आपका बिलकुर सही है ये नम्मर आपका राइट अंसर हो जाएगा उसके बाद थोड़ा सा आते हैं यहां बहां देखते हैं और पूछते हैं कि भक्ति आंदुलन को दक्षन से उत्तर भारत लाने का स्त्रे किस को है एक नॉर् अपको बताना है शबी लोग बताएँगे उत्तर क्या हो जाएगा प्रशन किरमांक thirty eight में आपको चैन करना है और thirty eight में बक्ति आंदुलन को दक्षन से उत्तर भारत लाने का स्त्रे किसको है उत्तर क्या तोगा यहां पर सभी को पता है कि सर संत्राहा रामानंद लायते बारा सिस्य थे इनके हैना बारा सिस्यों में एक कभीर दास भी थे ठीक है कभीर दास भी थे रामानंद दोस्तों सगुण पंती थे जबकि कभीर जो थे निर्गुण पंती थे यानि कि रामानंद सगुण ते और सगुण भक्तिदारा के इस रामानंद के स इस्यों में दोस्तो निर्गुन पंथी भी थे है ना हरीदासी संप्रदाय के प्रबर्तक कौन है हरीदासी संप्रदाय बहुत बढ़िया क्वेस्चन आपसे पूछा गया है कौन कौन सही उत्तर बताएगा और इस हरीदासी संप्रदाय को और किस नाम से जाना जाता है ये भ इस नाम से जाना जाता है ये भी आपको बताना है और यहाँ पर तो आपका हो जाएगा कि सर्व हरिदासी संप्रदाय यानि कि उत्तर क्या हो जाएगा सबी लोग बताएंगे यहाँ पर आपका उत्तर हो जाएगा स्वामी हरिदास ठीक है यहाँ पर आपका उत्तर एक नमर बिलकुल सही हो जाता है अंगला कोस्चन है बैसनाव धर्म के चार प्रमो काचारें में से किसने अपने सिद्धानतों में भक्ती और घ्यान का समुच्च चैमाना है बताएं प्रशन किरमांक 40 40 का अंसर आपको चैन करना है और यहां पर बहुत बढ़िया अंसर आया है कि सर इसे 30 संप्रदाई भी कहा जाता है और इसे सकी संप्रदाई भी कहा जाता है ठीक है बैसनाव धर्म के चार प्रमो काचारों में से किसने अपने सिद्धानतों में भक्ती और घ्यान का करना है लाइक करना है अपने मितनों तक और सेल्फ स्टेडी किलासे से आपको डाउनलूट करना है यहाँ पर तो आपका रामा नुज बिलको सही हो जाएगा रामा नुज अचार जो की स्री संप्रदाय के प्रबर्तक हैं अदोयत बाद के प्रबर्तक हैं रामा नुज अचा है बहुत अच्छे से आप जानते हो रामाबत संप्रदाय को सभी लोग बताएंगे और एक बार लाइक करके सेर जरू कर दीजिए सभी साती मंजा आ रहा हो आपको अगर 41 में आपको रामाबत संप्रदाय पूछा गया और रामाबत में आपने बता दिया कि सर बी नंबर आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा 42 में आप चैन बताएंगे है ना कहीं कहीं बारकरी संप्रदाय यहाँ पर बिकल्प में आपको पुंडलिक नहीं दिया है दोस्तों है ना लेकिन यहाँ पर आपको बिकल्प अनुसार अगर उत्तर लगाने को बोला जाए तो आप लोग अच्छा कोस्चन है मैंने आपको कई बार बता चुकि इसी किलास में तो बताएंगे आने वाले आरप स्थी एक्जाम है ना और दोस्तों बास्टर केडर एक्जाम हच पी टेट हच टेट आज दी एकजामों के लिए हिंदी साहित का सर्विस्रेश्ट सेल्प स्टेडी के लासेश जब तक तोडेंगे नहीं तब तक छोडेंगे नहीं है ना दुसरी संप्रदाई के प्रबर्तक रामा नुजाचार कहां गए ए हैं बी नंबर रामा आते हैं इसका आपको चैन करना है मदबाचार निंबार्क विश्नुश्वामी या फिर रामा नुज यानि की चबालीस का अंसर और चबालीस में बिलकुर सही आंसर आ रहा है किसर अगर आप रुद्र संप्रदाई पूछोगे तो टिक भी लगा दे ना विश्नुश्वा सता है जंबनात ने अपने मत का प्रचार करने के लिए किस संप्रदाय की स्थापना की ये 45 वा प्रशन है लाइक कर दिना है ये एक बार और 45 में आपको चैन करना है और सीधा आंसर जा रहा है कि सर बिश्नुश्वा जाओ बिष्णोई शंप्रदाए के प्रबर्तक कुन है जंबनात बिष्णो में जंब जाओ जंब जाओ तो जंब से जंबनात और बिष्णोई से डी नंबर इनको याद करोगे अनंता नंद कबीर सुखा सुरसुरा पदमा बती नरहरी पीपा भावा नंद रियदास धन्ना सेन सुरसरी और घरहरी है ना ये रामा नंद के सिस्थियों की एह सूची किस काब गरंत में हैं ये सूची किस काब गरंत में हैं बताएए अनंता नंद कबीर सुखा सुरसरा अल में आपका स्राइट अंसर बताना है और उत्तर आपका क्या हो जाएगा उत्तर हो जाएगा भक्त माल बीजक कहलाता है इसके कितने भाग हैं बीजक के कितने भाग हैं बताइए बीजक के कितने भाग हैं 47 का अंसर बीजक के कितने भाग हैं 2, 3, 4 या फिर 5 यानि कि 47 नंबर में आपको चैन करना है और सीधा अंसर चला गया कि सर बीजक में जो भाग हैं वो भाग हैं कितने 3 यान बी नमबर आपका बिलकुल शही है ठीक है बी जक में भाग तीन है कौन कौन से हैं वो भी आपको बताना दोस्तों यहां पर आपका उत्तर है कि भक्तिकाल की समय सीमा क्या है भक्तिकाल की समय सीमा आपको बताना है संबत में दिया है तो संबत में आपको चेहन करना है साकी बताईए राइट आंसर और सभी को पता है कि सर संबत 1375 से लेकर के 1700 का जो काल है ये माना जाता है भक्ती काल ठीक है बैरी गोड आंसर गिवाद 207 का आंसर आपको बताना है बताईए बालमी की रामान का भासा अनुबाद किस ने किया यानि कि दोस्तों 207 का उत्तर आपको ब पता है कि सर आपका सही आंसर हो जाएगा बिश्णू दास यानि बी नंबर ठीक है बालमी की रामान का भासा अनुबाद किस ने किया है बिश्णू दास ने बी नंबर आपका राइट आंसर है ठीक है तुलसी दास को कली काल का बालमी की किस ने कहा है मैक्स मुलर ने नाभ दासने गिरियर सन या फिर आचार सुकल ने प्रशने किरमान के दोस्व एक क्वेस्चन तो बहुत ही इंपोर्टेंट है तुलिसी दास को कली काल का बालमी की किसने कहा है ये क्वेस्चन आप से पूछा गया और आपका सीधा सीधा अंसर क्या जा रहा है बताएं जल्दी से क अलिकाल का बालमी की किसने कहा है और बहुत ही अच्छा क्वेस्चन और बिलकु सही अंसर आया आपका नाभादास यानि कि दोस्तो आपका सी नंबर जो है वो बिलकु सही है नाभादास की आपने एक रचना पड़ी है भक्तमाल 1585 की रचना है दोस्तो भक्तमाल और भक्त का माल कहां रखा है नभ में तो याद हो जाएगा नाभादास के गुरू का नाम था अग्रदास अग्रदास की एक रचना थी दोस्तो राम ध्यान मंजरी या जिसे ध्यान मंजरी भी कहा जाता है जो कि आपके जी आई सी एक्जाम में पूछी गई थी भक्तमाल के टीका कार पूछा जाता है और लोग नावादास देखो बहुत सारे लोगों ने रेकातर पाठी जी ने सी लगा दिया बहुत बढ़िया और कौन लगा रहा इसी ग्यानेस जी ने भी सी लगा दिया अनीता रानी इनने भी सी लगा दिया संद्या जी ने भी सी लगा दिया बहुत बहुत बड़िया धन्यवाद, यहां टीका कार पूछा है और आपने नाभादास लगा दिया, गलत बात, गलत बात, भक्तमाल के टीका कार पूछा, टीका कार प्रियादास थे, भक्तमाल के टीका कार कौन थे, प्रियादास, भक्तमाल के रचना कार कौन थे, तो नाभादास अगर अकेला भक्तमाल पूछा जाता तो आपका नावादास होता लेकिन भक्तमाल के टीका कार पूछा तो आपका प्रियादास लगाना है ना की नावादास ठीक है गोसवमी तुलिसी दास के गुरू का नाम बताईए प्रशन किरमांक 210 में गोसवमी तुलिसी दास के गुरू का नाम क्या था रामानंद नरहरीदास रामानुजाचार या फिर बलवाचार और यहाँ पर फिर आपने बिलकुल चौका लगाया और बी नमबर लगाया दास यानि भी आपका राइट अंसर है नरहरी दास बिलकुँ सही है तुलिसी दास नाटक के रचेता कौन है प्रशन किरमांक 211 तुलिसी दास नाटक के रचनाकार कौन है प्रशन किरमांक 211 में आपको बताना है तुलिसी दास नाटक के रचनाकार कौन है और आपका सीधा अंसर जा रहा है कि तुल्सी दास एक नाटक है पुरी नाटक किसका है वताइए किसका है प्रश्न के रमांगे 211 में और 211 में आपका उत्तर हो जाएगा श्री नमबर यानि कि जगनात परिसाद चत्रवेदी सी आपका बिलकूँ सही है ये तुल्सी दास नाटक है ठीक है त तुलिसी चरेत के रचनाकार कोन है अच्छा क्वेस्चन है दोसो बारा तुलिसी चरेत के किसकी रचना है ये आपको बताना है सभी साती बताएंगे और सेल्प स्टेडी के लासे से आपको डाउनलोड कर लें सभी साती है ना और दोस्तों बढ़िया तरीके से आपको बताना तुलिसी चरित के रचनाकार कुन है एक अच्छा क्वेस्चन आपसे पूछा गया सभी लोग लाइक कर दो एक बार तुलिसी चरित के रचनाकार और दो सो बारा में आपका उत्तर है कई बार अपने पड़ा है कि सर्थ तुलिसी चरित के रगबर दास की रचना है यानि कि आ आपका जो उत्तर है डी नमबर के डी नमबर बिलको सही है ठीक है तुलसी दास को बुद्ध देओ के बाद सबसे बड़ा लोकनायक किसने कहा है तुलसी दास को बुद्ध देओ के बाद सबसे बड़ा लोकनायक किसने कहा है ये आप से क्वेस्चन पूछा गया और अच्छा है तुलिसी दास को बुद्ध देओं के बाद सबसे बड़ा लोक नायक किसने कहा है एक क्वेस्चन है और आपने बिल्कु सही बताया कि सर किसने कहा है डाक्टर गिरियरसन ने डाक्टर गिरियरसन यानि ये नम्मर आपका बिल्कु सही है ठीक है राम काबधारा की दोस्तों भक्ति काल में सगुन भक्ति साखा में एक नाम सुना होगा राम काब धारा का ठीक है अब राम काब धारा का आपने नाम सुना है और इसकी सबसे प्रमुक जो भासा है वो आपको बताना है तो प्रमुक भासा कौन सी है राम काब धारा की question बड़ा अच्छा है और प्रशने किरमां के दो सो चौदा का उत्तर हो जाएगा इसे राम काब धारा की बात करोगे तो इसकी प्रमुख भासा है अब दी है अब आपको बताना कि अब दी किस किस दोस्तों बासा से निकली हुई है ना तो बताईए बी नमबर आपका यहां पर सही है तुलिसी दास की अलोके के घटनाओं का चित्रन किस में हुआ अच्छा क्वेस्चन है दो सो पंद्रा तुलिसी दास की अलोके के घटनाओं का चित्रन किस में हुआ है यह आपको बताना है लाइक करना है शेयर कर देना है अपने मित्रों तक और तुलिसी दास की अलोके घटनाओं का चित् किसमें हुआ है कि आपसे question पूछा गया प्रशन किरमा के दोसो पंद्रा में है ना और दोसो पंद्रा का आपका उत्तर है कि सर यह जो है यह गोसाइं चरित गोसाइं चरित के नहीं गोसाई चरित में गोसाई चरित के रचनाकार कौन है जल्दी से बताओ गोसाई चरित के रचनाकार कौन है ये भी बताना हरियोम जी तुलिसी दास को चलता फिरता तुलिसी तरू किसने कहा है तुलिसी दास को चलता फिरता तुलिसी तरू किसने कहा था प्रशने किरम किस ने कहा है यह आपका राइट आंसर हो जाएगा किसर इने कहा है किसने मदू सूदन सरश्वती ने दी नम्मर आपका सही है चलता फिरता तुलशी तरू मदू सूदन सरश्वती यानि डी आपका राइट आंसर तुलशी दास जी बिद्दमान थे दोस्तो कौन सी सताबदी में तेर भी चौद भी पंदर भी आ फिर सोली जल्दी से बताएं और एक बार जल्दी से लाइक जरू कर दें जल्दी स की आपको बताना है कि तुल्शी दास बिद्दमान थे तो किस सताबदी में बिद्दमान थे और भी बिलको सई आंसर है सर सोली बी सताबदी यानि D नमबर आपका सही है ठीक है प्रशने किरमांग 270 में D आपका राइट आंसर है बेरी गोड सोली बी सताब दी तुलसी की माता का नाम क्या था तुलसी का माता का नाम बताना है गोद लिये हो लिसी फिरे तुलसी सोसुत होई ये पंक्ति किसकी है ये भी बता दो गोद 218 में तुलसी की माता का नाम पूछा तो आपको बता है तुलसी की माता का नाम हुलिसी था ये नमबर आपका सही है तुलसी दास के कितने गरंत प्रमाने कमाने गए दोस्तों 219 तुलसी दास के कितने गरंत प्रमाने कमाने गए 219 में आपको बताना है जब तक मैं 12 का चक् सो बारा तुलशी दास के प्रमारे गरंतों की संक्या कितनी है बारा राम अनंद के सिस्थियों की संक्या कितनी है बारा देखो बारा बारा की लाइन लगी है सर ठीक है तुलशी दास के गरंतों की प्रमारे कमाने गए कितने बारा यानी बी नम्मर आपका बारा है बिलको सही हो जाएगा ठीक है इसको याद रखती है राम बिला सर्मा का जन्म में भी कब हुआ दोस्तों कब हुआ राम बिला सर्मा का बताइए बारा उनीस सो बारा राम बिला सर्मा का भी उनीस सो बारा में जन्म हुआ ठीक है संबत सोलह सो एक तीसा कराउं कता हरिपद धर सीसा उपर सोला सो एक तीسा कराऊں कथा हारी पद धर सीसा दो सो बीस में आपको राइट आंज़रा आपको चेंड करना है और यह जो पंक्ती कही गई है दोस्तों यह किस गरंते से सम्मंदित है तब आपका राइट आंज़र हो जाएगा राम चर्यित मानस से यानि की आपका सी नमबर रामचरित मानस का रचनाकाल क्या है इसकी भासा क्या है इसका जो दोस्तो रचना काल में कितना समाई लगा रचना करने में तो वो आपको बताना है कमेंट में बताइए सबी लोग नौमी भौम बार मदुमासा अबद पूरी है चरित प्रकासा प्रश्न किरमांग 221 में ये की अनुसार राम चेत मानस का सुवारंब कहा हुआ था कहा हुआ था नौमी भौम बार मदुमासा अबद पूरी है चरित प्रकासा दो सो इकीस का अनसर आपको चैन करना है ये शबी लोग बताएं बहुत बढ़िया यहाँ पर दोसो 21 बार प्रशन पूछा गया और आपने बता दिया बिल्को सही कि सर आयोध्या में आयोध्या में हुआ था इसका दोस्तों है ना सुभारंब यानि आपका सी नंबर बिल्को सही है ठीक है जन में मुक्ती मही जानी ज्यान खान अगहानी कर जहबस संबु भवानी सोकासी से अकसना किसी कंदा कांड के मंगला चरण में तुलसी दास ने किसका वर्नन किया है बहुत बढ़िया कॉस्चन है दोस्तों बताइए 222 इस पंग्ती के अनुसार आपको चेहन करना है लाइक क करना है अपने मितनों तक सेयर जरू कर लो और हिंदी साहित के एप की लिंक नीचे दी है तो आप सभी साती हिंदी साहित के एप की लिंक दोस्तों लिंक से एप को डाउनलोड कर सकते हो तो जल्दी से आपको बताना है ये पंग्ती के बारे में राइट क्या हो जाएगा य रचना तुलिसी दास ने कहां की, most important question, IMP question है दोस्तों इसमें, किसी कंदा कांड से उत्तर कांड तक की रचना तुलिसी दास ने कहां की थी, कहां की थी, अई उध्या में, कासी में, प्रियाग में, या फिर चित्रकूट में, यानि कि दोसो तेईस का आंसर आपको बताना है किसकंदा कांड से उत्तर कांड तक की रचना तुलसी दास ने कहां पर की थी ये आपको बताना है खुरेशी जी बहुत वड़िया दोसो तेईस का आंसर और वो की थी दोस्तों इन्होंने कहां पर कासी में किसकंदा कांड से उत्तर कां की ती कब की थी आरम्ब बताइए 224 का अंसर बताना है इन्हों ने geschू की लत कुछा घ。 जुसके की चुरूरीदास का अंसर को स्याद म कदख की ती 224 का अंसर बहुत ही अच्छा क्वेस्चिन आप से पुछा गया है दोस्तों आपको लाइक करना है मित्रों तक शेयर करना है और तुल्शिदास की जो रामचेत मानस है महाकाब है साथ कांड है दोस्तों अबदी भासा में लिखा गया महासा काब है और यह जो इसकी आरंब हुईती रचना आरंब हुईती पंद्रा सो चोहतर इस भी यानि कि आपका उत्तर डी नम्मर जो है वो बिलकुँ सही है भक्तिकाल के किस कभी ने अपनी हिंदी की रचनाओं में संस्कृत की सभी सास्त्रिय परंपराओं का निर्भाहन किया है यानि कि दो सो पच्चीस का आंसर बताना भक्तिकाल के किस कभी ने अपनी हिंदी की रचनाओं में संस्कृत की सभी सास्त्रिय परंपराओं का पा निर्वाहन किया है तो बताईये किसमे किया तुलिसी दास में, सूड दास में, कबीर दास में, या फिर दोस्तों जायसी किस कभी ने अपनी हिंदी की रचनाओं में संस्कित की सभी सास्त्रिय पर tu XL कोने कोन है तो पत्र आया हुआ है वीडियो को लाइक जरू करना है और 226 में से आपका उत्तर बताना है और कशन गीता बली जो कि दोस्तो बरिज भासा में लिखी गई आपको पता है कि तुलशी रास ने बरिज का भी दोस्तों बरिज में भी रचनाई की और अब दी में भी की। अबदी की अपनने याद किया था कि जर तुलसी दास की जिन बारा प्रमाणेक रचनाओ मैंसे जिन में अबदी और मंगल आए बो अबदी में और जिसमें राम और मंगल ना आए बो बुरच भासा में जैसे राम अग्या प्रसनावली, राम चरित मआनस हैना ये सब अबदी में है और क्रश्ण गीता वली में राम आई नीरा कहा ही मंगल भी नहीं आ रहा तो ये क्रश्ण गीता वली ब्रज में है और इसके रिचनकार कोने तुलिसी दास है ठीक है बिनाय पत्रिका का एक अन्य नाम क्या है ये बताना है दो सो सत्ताइस में बिनाय पत्रिका का एक अन तक और आपका उत्तर हो जाएगा इसका राम बिनया बली यानि किसी नमबर बिनया पत्रिका का एक अन्य नाम माना जाता है विश्वास मलिक जी राम बिनया बली और ये राम बिनया बली या बिनया पत्रिका की जो भासा है वो भासा तो आप सभी को पता है कि सर ब्रज भासा है ठीके ब्रजभासा डी नमर बिन्य पत्रिका की रचना किस रूप में है एक क्वेशन आपसे पूछा गया और वो रूप बताना है दोस्तों कौन सी बिनाइ पत्रिका की रेचना जो है यह गीती काब है क्या है में है गीती काब में है यानि कि आपका बी नमबर जो है बी नमबर 29 का बिलकुल शही है बी नमबर बताया है बहुत बढ़िया अंगला question देखो बिनाइ पत्रिका में आत्म निबेदन कितने राग मुक्ती है तू तो 230 का अंसर और 230 में आत्म निबेदन कितने रागों में हुआ तो वो हुआ है 21 रागों में 21 यानि कि आपका स्थी नमबर बिलकुल शही है बहुत बढ़िया अंसर आ रहा है आप लोगों के बिलकुल राइट राइट तो आंसर बता रहे हो बिनाइ पत्र पत्रिका का फिर मुख रस कौनसा है ये अच्छा क्वेस्चन है 231 का अंसर बताना है और आपका उत्तर जाएगा कि सर बिनाइ पत्रिका का अगर आप रस पूछोगे है ना तो ये रस है कौनसा सांत रस है कौनसा रस है सांत रस ठीक है तो ये डी नमर आपका सही है में एक जीवन है योग भावनाव आप बोलोगी कि सर आप तो बिनाय पत्रिका के पीछे ही पड़ गए ठीक है कोई बात नहीं बिनाय की पत्रिका है अब इसके पीछे तो अपन को पड़ना ही पड़ेगा तभी तो अपना काम बनेगा बिनाय पत्रिका का बिसाई आपको बताना है बिसाई जल्दी से बता दीजिए बिने पत्रिका का बिसाई क्या है बहुत अच्छा कोश्चन है और 235 में आपका उत्तर हो जाएगा कि सर यह है अध्यात्मे की जीवन यानि यह नम्मर आपका बिलको सही है ठीक है बिने पत्रिका में क कितने पद हैं ये आप से पूचा गया 233 में आंसर पूचा गया और आपने बता दिया कि सर ये जो बिनैपत्री का है इसमें पदों की संक्या कितनी हैं कितनी हैं अनूतर पाठी जी कितनी हैं 280 यानि ये नम्मर आपका 280 बिलको सही है 280 राइट आंसर तुलशिदास की प्रतम प्रतम रचना कौनसी है 234 प्रतम रचना कौनसी है ये question दोस्तों अपनको बिकल पनूसार लगाना है तो बताइए 234 में आपका right answer कौन सा हो जाएगा यहां पर बताईए तो यहाँ पर जो बिकल पनुसार दोस्तों अलग-अलग बिद्वानों ने अलग-अलग मानी है इनका राइट आंसर गीता बली हो जाएगा बिकल पनुसार वैसे अलग-अलग बिद्वानों किसी ने बेराग संदीपनी को माना है है न यहाँ पर आपको भी लगाना है ठीक है तुलसिदास की काब कला की सबसे मधुरतम अभी व्यक्ति क्या है तुलसिदास की काब कला की सबसे मधुरतम अभी व्यक्ति आपको बताना क्या है कविता वली है दोहा वली गीता वली या फिर जान की मंगल सबसे मधुरतम अभी ब्यक्ति चैन करना है, प्रश्नकिरमांक 235 में पताइए 235 में आपको चैन करना है, 235 का सबसे मदहुर्तम ब्यक्ति कौन है, ये आप से पूछा गया, तो सबसे मदहुर्तम जो ब्यक्ति है वो गीतावली है दोस्तों उनकी गीतावली, सी नमबर, ठीक है, सबसे मदोरतम अभी व्यक्ति ए तुलशी दास की, गीतावली का रचना रूप क्या है, यानि की गीतावली क्या है, इसका काब रूप क्या है, वो बताना है, खंड काब है, प्रबंद काब है, गद काब है, या फिर गीती काब है, एक बताने की सर गीता वली गीती काब है क्या है गीती काब है क्यानिए डी नंबर ठीक है निम्र मैसे किस एक रंत में तुलसी ने चंद विसेशना रखकर एककाई सरागों की योजना की है एककाई सरागों की योजना किसमें की है 237 का अंसर तो चंद विसेशना रखकर एककाई स रागों की योजना की है तो बताइए गीता वली में रामग्या प्रस्ण रामचेत माना सिया फिर बेराग संदीपनी तो यहां पर आपका उत्तर ये नम्मर साहिए एक कैस रागों की चंद योजना ना रख करके कैस रागों की दोस्तों इसमें योजना की है येक नम्मर आप का साहिए गीता वली की भासा बताइए अब भासा में तो आपको याद रख्टे ना है कि भासा में आपको कोई कटना ये होगी रंजना जी गीता वली की भासा क्या है 238 का अंसर बताना है 238 अब दी ब्रैज भोचपुरी या फिर बुन्देडी और 238 में आपका उत्तर जा है कि सर गीता वली की भासा तो ब्रच है आपने ट्रिक बता दिथी तुलसिदाज की जिन 12 प्रमाजक रचनाओं में राम और मंगल आए वह अब दी जिन में राम की लिंक के नीचे दी है इस एप को आप डाउनलोड कर सकते हो दोस्तों है ना केवल हिंदी साहित के लिए एप बनाया गया बाकि सेल्फ स्टडी के लासे से तो आप जुड़े होंगे उससे आप जुड़े रहें है ना और जिन भी सातियों को जूनियर सुपर्टेट हिंदी के लिए मॉडल पेपर लेना है वो मॉडल पेपर ले सकते हैं 350 में क्रस्ट कोर्स लेना है बो ले सकते हैं 599 में ठीक है तो तुलशीदास ने मीन की सनीचरी का वर्नन किस गरंत में किया 249 का अंसर है और 249 में आपका उत्तर हो जाएगा कभिता वली में एक क्वेस्चन या सनीचर सनीचर आता ना एक दिन वो ले सनीचर को हम कभिता कभिता गाते हैं कभिता तो सनीचर याद रखते ना कभिता वली कभिता वली में कितनी कभिताएं हैं बताओ कभिता वली में कितनी कभिताएं हैं 240 का अंसर और 240 में आपका उत्तर जा रहा है कि सर कभिता वली की ब 325 कितनी है कविता वली में कविता हैं 325 कविता हैं ठीक है बहुत बड़ी आंसर अब यहां पर आ जाते हैं कविता वली को कवित रामाण भी कहा जाता है क्यों कि क्यों कहा जाता है इसे कवित रामाण बताईए इसे कवित रामाण क्यों कहा जाता है कविता वली को 241 का अंसर बताना है लाइक करना है मित्रों तक शेयर करना है वीडियो को दोस्तों ठीक है कविता वली को कवित रामायन भी कहा जाता है क्योंकि इसमें राम कता साथ कंडों में वरने थे इसमें राम और सीता की बंदना मादरवाव से की गई है इसमें भगवार राम की इस्तुति और ब कीडियाफ नौटर है कि सर इसमे रामकता साथ कांडों में वरनेट है कि कवित रामाइन है ये नमबर आपका यहां पर सई हो जाएगा एक नमबर आपका राइट आंसर है कवित अवली में कितनी प्रिकार के छंदों का प्रियोग हुआ है बहुत ACH्चा Quesion है 242 में, 242 का बताईए, PDF दोस्तो PDF आपके लिए पर्चेस करनी पड़ेगी, अप में जाकर के, निचोड किलास की PDF, हिंदी साइट का पूरा निचोड की PDF जो है, आपके लिए 999 रुपे की है दोस्तो, हिंदी साइट का पूरा निचोड है, ये PDF आपको 999 रुपे में रखी ग का प्रियोग हुआ है 242 का अंसर और 242 में 4 प्रिकार की कितने प्रिकार की 4 यानि आपका C नमबर बिल्को सही है अंगले क्वेस्चन क्यों जाते हैं अंगला क्वेस्चन आपको है कविता वली के किस कांड में एक ही चंद है बाल कांड में 243 का आंसर बताना है लाइक करना है शभी को कविता वली के किस कांड में एक ही चंद है यानि डी नमबर आपका बिलको शही है डी नमबर राइट आंसर बेरी गुड किस गरंट में तुलसी ने राम के एस्वर को प्रधान इस्थान दिया है तो किस गरंट में दिया है ये आपको दो सो चवालीस का उत्तर बताना है और दो सो चवालीस में राम के एस्वर को प्रधान इस्थान दिया है तो किस में दिया है है ना model paper app में जाकर कि आपको model paper लेने पड़ेंगे model paper app में जाकर कि ठीक है तो आपका यहां पर right answer हो जाएगा यह दोस्तो पीडियेप print निकल पाएगी यह नंबर आपका कभीता बली सही हो जाएगा ठीक है आप PDF बाला course लेंगे ठीक है तो PDF का print निकलेगा PDF बाला केवल PDF बाला ठीक है बैराग संदीपनी किस कभी की रचना है प्रश्न किरमांग 245 आप 999 का हिंदी सायत का निचोड निचोड यानि की important इंपोर्टेंट वाली PDF 999 में आप करी सकते हो इसका print भी आपको निकल जाएगा है ना बैराग संदीपनी किस कभी की रचना है 245 का अंसर आपको चेहन करना है और 245 में बैराग संदीपनी और बैराग संदीपनी ये जो है दोस्तों ये तुलिसी दास की रचना है किसकी रिचना है तुलसी रास की बेरिगोड रामग्या प्रशने का दूसरा नाम क्या है ये आपका कॉस्चन है लाइक जरू करें सभी साती और दोस्तों अपने मित्रों तक सेयर करो ये किलास आपके लिए रोज 9 बजे चलती है इस किलास से आपको जुड़ी रहना है वली रामायन क्या है दोहा वली रामायन स्री नम्मर आपका बिलको सही है दोस्तों स्री नम्मर राइट आंसर बेरिगोड रामग्या प्रशन में साथ सर्ग हैं प्रत्यक सर्ग में साथ कोस्चक और प्रत्यक कोस्चक में साथ क्या है चौपाई छपाई छपाई वर्वे य सरग और साथ कोष्टक और दोस्तो प्रत्य कोष्टक में साथ क्या है साथ क्या है 247 का अंसर बताना है ओक्के आसा जी बताईए बिद्या जी पिंटू जी प्रेस्ट किरमाग 247 और 247 में आपका राइट अंसर है दो हे क्या हैं दो हे यानि डी नंबर रामग्या प्रस्ट में साथ सर्गे हैं प्रत्यक सर्ग में साथ कोश्टक और प्रत्यक कोश्टक में साथ दो हे हैं यानि डी नंबर आपका बिल्कु सही रामग्या प्रस्ट है तुलसी दास की कुमार संभाव से प्रभावित रचना कुमार संभाव से प्रभावित रचना कौनसी है प्रश्न किरमांक 248 और 248 में तुलशी रास की कुमार संभाव से प्रभावित जो रचना है वो रचना कौनसी है कौनसी रचना है पारवती मंगल ये पारवती मंगल और जान की मंगल ये दो खंड काब में दोस्तों ये दो तुलसिदास की कौंसी रचना बालमी की रामाईन पर आधारत है बताईए 249 का अंसर कौन सी रचना बालमी की रामाईन पर आधारत है तो आपको बताना है उत्तर क्या है उत्तर क्या है संपूर कोर्स में पीडियाप ईबुक रहती है पीडियाप को पढ़ सकते हैं पीडियाप का प्रिंटर नहीं निकलता उसमें तुल्शिदास की कौन सी रचना बालमी की रामान पर आधारे थे दो सो नंचास का कौस्चन आपको बताना है और दो सो नंचास में आपका सीधा अंसर जा रहा है जान की मंगल यानि कि ये बालमी की रामान पर आधारे थे ये नम्मर आपका बिलकुँ सही है ठीक है जान की मंगल बालमी की रामार पराधारे थे राम लला नहचू की भासा क्या है राम लला नहचू की भासा क्या है तो बताईए 250 में आपको तो पताई है बताई राम लला नहचू की भासा क्या है अखिल ग्यान का सागर कहा जाता खुरेशी जी बिल्कु सही है 250 का अंसर और आपका राम लला नहेचु की भासा पूचा गया तो आपको पता ही चल गया कि सर इसमें तो राम आया राम मतलब इसमें अबदी है अबदी यानि की बी नम्मर आपका बिल्कु सही है बर्बे रामाण में कितने बर्बे चंद है कितने बर्बे चंद है 259 बर्बे रामाण में कितने बर्बे चंद है ये 259 का आंसर बताना है और 259 में आपको बताना है बर्बे रामाण में कितने बर्बे चंद है तो वो हैं दोस्तों बताईए कौन-कौन बता रहा है रामग्या प्रस्न जोतिस्ति सम्मंदी है बिलकुर सही है 259 में आपका उत्तर है वर्वी रामाण में 69 चंद है 69 बर्वी चंद है सी नमबर सही है बेराग संदीपनी कितने भागों में विभाजित है ये आपको बताना है अगर आप चाहते हैं हिंदी साहित का इंपोर्टेंट इंपोर्टेंट पढ़ना यानि कि दोस्तों मात्र इंपोर्टेंट इंपोर्टेंट पढ़ना है वन लाइनर तो आप दोस्तों हिंदी साहित का निचोड पीडियप भी पर्चेस कर सकते हैं जिसकी प्राइज है 999, उसका प्रिंट भी आप निकाल सकते हैं आराम से, बेराग संदीपनी कितने भागों में बिभाजे थे, ये 252 का प्रशन आप से पूचा गया, और आपका उत्तर की सरी चार भागों में है, बेराग संदीपनी कितने भागों में, चार भागों में, च 253 का आंसर, 253 का आंसर बताईए, साम पंडिजी प्रश्न किरमांग 253 में और 253 का आपका राइट आंसर ये नमबर, दोहा, सोर्था और चौपाई, एक नमबर आपका बिलकुँ सही है, ये आपका राइट आंसर हो जागा, ठीक है, तो क्या है राम चरित्मानस की रचना पद्धती है, दोहा, चौपाई पद्धती है, छपपाई पद्धती है, या फिर कबित्य सबया पद्धती है, यानि कि दोसो चौगन में आपका सही आंसर है, इस राम चरित्मानस में दोहा, चौपाई पद्धती है, बी नमबर आपका बिलकु सही है, राम चरित्मानस की बताईए राम-चृत मानस की भासा बताना है और एक बार like कर देना है अपने मित्रों तक दोस्तों और share कर देना है इस class को राम-चृत मानस की भासा बताना है अच्छा question आप से पूछा गया है नीचे link दिये हैं दोस्तों हिंदी साइट के app की तो app को downlode कर सकते हो Self-study classes से आप download करके Hindi site के model paper प्राप्ट कर सकते हो ठीक है राम चरित मानस की अगर बात करें 255 की तो 255 में आपका उत्तर है C यानि की अबदी C नमबर यानि की अबदी आपका right answer हो जाएगा Very good अब यहाँ पर आते हैं थोड़ा सा इसको देखते हैं राम चरित मानस को पूरा करने में तुलसी दास को कितना समाई लगा बहुत अच्छा question है राम चरित मानस को पूरा करने में तुलसी दास को कितना समाई लगा एक बरस साथ माँ है एक बरस ग्यारा माँ है तीन बरस साथ माँ है या फिर दो बरस साथ माँ है बताइए रामचरित मानस को पूरा करने में कितना समय लग गया 256 का अंसर आपको चेन करना है और लगबख सभी को पूरा पूरा उत्तर बता दीजिए अब यहाँ पे तो सिर्फ माह दिया है लेकिन आपको पता है कितने लग गया दो वर्स साथ माह है यहाँ कि आपका डी नमड़ सही है और 26 दिन ठीक है तो यह आपका डी बिलकुछ सही है 2726 बेरीओर रामचरित मानस से किस समबाद का सम्बंद नहीं है 257 में और 257 में आपका सही आंसर यहाँ पर क्या हो जाते यह question पूछा जाता है राम चुत मारस से किस संबाद का संबंद नहीं है ये पूछा जाता है शबी लोग बताएंगे और आपका सीधा आंसर जा रहा है किसा राम सीधा संबाद का संबंद नहीं है एक नमबर आपका सही है ठीक है राम चुत मारस में कितने कांड है कांड बताईए और कांडों को कर कांड है और पूरे कांड़ आपको करमबद भी लिखना है पांच, सात, नो, या फेर ग्यारा, राम चरित मानस में कितने कांड़ है,high갈ए ने इन कांड़ों को आपको बताना है, जल्दी से बताओ, बीनमर आपका सही है कि सात कांड़ है, लेकिन सात कांड़ कौन-कौन से हैं ये आपको क्रमबद लिखना है और रामचित मानस के कांड़ों का सही अनुक्रम भी बताना है बताईए नीचे दिया है 269 में क्रम बताईए कौन सा क्रम सही है बताएं कौन सा क्रम सही हो जाएगा तो यहां पर आपको दिख रहा होगा इसरबाल अयुद्या अरंड किसकंदा सुन्दरकांड है ना तो यहां पर आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा सी नंबर सी नंबर आपका बिलकु सही है सीता जी की बंदना करते हुए उनको कन्या मा और प्रि दो सो साथ है, दो सो साथ का उत्तर मा और प्रिया के रूप में किसने इसमर्ण किया है, बालमी की मेत्रिशन गुप्त है, तुलसी दास, या फिर इन में से कोई नहीं, तो बिलको सही आंसर आप लोग जा रहे हैं, और सीता जी की बंदना करती है, उनको कन्या मा और प्रिया रूप में किसने इसमर्ण किया, दो सो साथ का आंसर, और आपने बिलको सही बताया है, तुलसी दास, यानि बी नम्मर आपका बिलको सही है, बेरी गुड, सभी सातियों के लिए बहुत-बहुत धनवाद, सभी साती ये हिंदी साहित के एप की लिंक नीचे दी है, तो एप 999 की निचोड किलास की PDF है, ठीक है, और दोस्तो ये हिंदी साहित का क्रेस कोर्स लांच किया गया, जूनियर सुपर टेट के लिए, यानि कि लास्ट के दस दिनों में आपको क्या पढ़ना है, ये जूनियर सुपर टेट में आप पढ़ सकते हैं, साथ ही दोस्तो जूनियर सुपर टेट का एक 20 मॉडल पेपर लांच किये गए, ये 20 मॉडल पेपर सौनमबर हिंदी के हैं, दोस्तो, सौनमबर हिंदी की प्रेक्टिस आपको करना है, जिसमें हिंदी साहित प्लस ब्याकरन रहेगा, ये जूनियर एडिट सुपर टेट के लिए आप पढ़ सकते हो, ठीक है, और एक हिंदी साहित का डेली टेस्ट तीरी चला है, दोस्तो, अगर आप चाहते कि हमें डेली टेस्ट लगाना हिंदी साहित का, तो डेली टेस्ट तीरी चल लई है, एक बरस तक, रोज सुबह आठ बजी ये टेस्ट दोस्तो, आपके एप पर पहुंच जाता है, तो इस एप से आप लोग जोड़ सकते हैं, पढ़ सकते हैं, है ना, ये कोर्स मात्र 499 का है दोस्तों, तीन सो पैसर दिन रोज एक डेली टेस्ट आपको मिलेगा, आप टेस्ट कर सकते हैं, अल्लिमिटेड वार उसको अटेंड भी कर सकते हैं, ठीक है, आजय सर्मा जी, सुश्मा जी, अमिता जी, सांती जी, लबली, आसु जी, रोली, सिंग जी, बिद्या जी, सभी सात्यों को उदय जी, रातिका, फिरमोद जी, रेका, तरपाथी जी, हमन जी, रितिका जी, सभी सात्यों को धनबाद, लाइक करते रहें, अपने मित्र बार को होती है बिलकुल तो तब ताह में दो दिने फ्री टेस्टीरिज होती है 2020 टेस्टीरिज तो 2020 टेस्टीरिज से भी आप लोग जोड़ सकते हैं ठीक है तो शबी सातियों के लिए धन्बाद वीडियो को लाइक सेर करें जै हिन